जय हिंद स्टूडेंट्स, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का defence Wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने बैंकिंग इन इंडिया के बारे में पढ़ा था कि भारत में हमारा जो बैंकिंग सेक्टर है वो किस तरीके का है। आरबीआई के बारे में हमने जाना, इसके अलावा हमने नाबार्ड के बारे में जाना, रीजनल रूरल बैंक्स के बारे में जाना। आज हम जो चीज पढ़ने वाले हैं, याद रखिएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। जितने भी लेक्चर्स हमने देखे उसमें नेशनल इनकम वाला लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट था। उसके बाद अगर मैं किसी लेक्चर को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मानता हूं तो वो है मॉनेटरी पॉलिसीज वाला। ऐसा कहने का एक रीजन है because ये कुछ ऐसे लेक्चर्स हैं, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं बेसिकली जिनसे हर साल किसी ना किसी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। मैं स्पेसिफिकली अगर एनडीए की बात करूं या CDS एग्जामिनेशन की बात कर लूं पर्टिकुलरली, तो CDS में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते ही हैं। या तो डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे या इनडायरेक्टली घुमा फिरा कर आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। और चैप्टर बड़ा इंटरेस्टिंग है, घबराइएगा मत। I know economics से थोड़ा सा डर लगता है कि economics को कैसे पढ़ा जाए, बड़ा कंफ्यूजन होता है बिकॉज जब हम टर्म देखते हैं कुछ तो वो टर्म समझ में नहीं आते। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक बात करें कि तीन दिन पहले की एक न्यूज थी कि आरबीआई ने अपने REPO RATE को कम कर दिया है। अब REPO RATE क्या होता है, REPO RATE को कम आरबीआई ने क्यों करा, अगर आरबीआई ने REPO RATE को कम कर दिया तो मार्केट में महंगाई बढ़ेगी या कम होगी। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो थोड़ा बहुत भी आपने economics पढ़ा है तो आपको आपके माइंड में क्वेश्चन जरूर आते होंगे। अब ये जो टर्म्स होते हैं पर्टिकुलरली कि REPO RATE आरबीआई कम कर रहा है, reverse repo rate की हम बात करते हैं, बैंक रेट क्या होता है, SLR क्या होता है, CRR क्या होता है, ये कुछ ऐसे टर्म्स हैं जिनको लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है स्टूडेंट्स के मन में कि टर्म्स है क्या। कंफ्यूजन तो रहता ही है, साथ ही साथ एक बहुत डर भी रहता है कि यार इन टर्म्स को समझा कैसे जाए, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो कि नॉन economics बैकग्राउंड से हैं, जो पीसीएम बैकग्राउंड से हैं, जिन्होंने कॉमर्स इतना ज्यादा economics बेसिकली मैं बात करूं तो economics पढ़ा नहीं है, उनके मन में डर रहता है कि इन टर्म्स को कैसे समझाता है। तो आज के लेक्चर में हम सारी चीजों को बहुत डिटेल में समझने वाले हैं और एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे, बिकॉज एग्जाम्पल के थ्रू जब चीजें समझी जाती है तो बड़ी आसानी से हम उसको पढ़ सकते हैं। अब देखिए आज का जो लेक्चर है वो है आपकी Monetary Policy के बारे में। Monetary Policy एक ऐसी चीज जिसके थ्रू आरबीआई, मैं पर्टिकुलरली आरबीआई की बात करूंगा, आरबीआई कौन? Reserve Bank of India. Last lecture में हमने देखा था कि हर देश का एक सेंट्रल बैंक होता है और सेंट्रल बैंक क्या करता है, उस देश के मार्केट के ऊपर कहीं ना कहीं कंट्रोल करता है, मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कंट्रोल कर रहा है, देश के पूरे जितने भी बैंक्स हैं उनके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता है। तो हमारे देश का जो सेंट्रल बैंक है वो कौन है, वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक काम यह भी होता है कि देश के अंदर हमारे देश की जो इकोनॉमी है, देश की इकोनॉमी को ग्रोथ लेवल के ऊपर ले जाना कहीं ना कहीं। दूसरी चीज, मार्केट को स्टेबल रखना। मार्केट में महंगाई बहुत ज्यादा बढ़नी नहीं चाहिए, चीजें बहुत ज्यादा महंगी नहीं होनी चाहिए और चीजें बहुत ज्यादा सस्ती भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दोनों में समस्या है। एक पॉइंट याद रखिएगा economics में, मार्केट में अगर मनी का फ्लो बहुत ज्यादा हो गया, सारे लोगों के पास बहुत सारे पैसे आ गए, तो भी इकोनॉमी आपकी डावाडोल हो जाएगी, इकोनॉमी में गड़बड़ आ जाएगी। और मार्केट में अगर मनी है ही नहीं, मतलब लोगों के पास पैसा नहीं है, लोग खर्चा नहीं कर पा रहे हैं, तो भी इकोनॉमी सही से नहीं चल सकती, तो भी इकोनॉमी गड़बड़ी रहेगी। तो वो अगर आपको एक स्टेबिलिटी चाहिए इकोनॉमी के अंदर, तो मार्केट में मनी के कंट्रोल को, मनी के फ्लो को बनाए रखना होता है। अब ये जो मनी के फ्लो को बनाने का जो काम करता है वो कौन करता है? ये करता है हमारे देश का central bank, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India ये चेक करता है कि हमारे देश की इकोनॉमी में, या अगर मैं सीधे सीधे शब्दों में कहूं कि मार्केट के अंदर मनी का फ्लो कितना है इकोनॉमी में। मनी का फ्लो आप समझ रहे हैं, इसको कई बार लिक्विडिटी के नाम से भी जाना जाता है। इसका मतलब है कि मार्केट में कितनी मनी अवेलेबल है। अगर मनी मार्केट में बहुत ज्यादा हो गई है तो भी एक बहुत बड़ी समस्या है, और मार्केट में मनी का फ्लो बहुत कम है, लोगों के पास पैसा है ही नहीं, मार्केट में प्रोडक्शन हो ही नहीं रहा है, तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या होती है। अब मार्केट के अंदर इस मनी के फ्लो को मेंटेन करने के लिए हमारा जो सेंट्रल बैंक है, जिसे क्या किस नाम से जाना जाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो कुछ टूल्स का यूज करता है, कुछ हथियारों का यूज करता है, जिसके थ्रू मार्केट में वो पैसे को कंट्रोल करता है कि मार्केट में बहुत ज्यादा पैसा भी नहीं होना चाहिए, मार्केट में बहुत कम पैसा भी नहीं होना चाहिए। कंफ्यूज मत होइएगा, लग रहा होगा सर मार्केट में पैसा ज्यादा का मतलब क्या होता है, मार्केट में पैसे कम का मतलब क्या होता है। चिंता मत कीजिए, धीरे धीरे आगे सारी चीजें हम समझेंगे, एक एक स्टेप करके समझते हैं। अब सबसे पहले समझते हैं कि Monetary Policy का मतलब क्या होता है। मॉनेटरी, मॉनेटरी का जो पहला वर्ड क्या है, मॉनिटर करना, और इसमें मनी का भी यूज किया जा रहा है। इसका मतलब यह होता है कि इस चेक को बना के रखना, इस चीज को देख के रखना कि जो इंडियन मार्केट है, जो हमारी इंडियन इकोनॉमी है, जो इंडियन मार्केट है, उसमें मनी का सप्लाई किस तरीके से हो रहा है, मनी के सप्लाई को कंट्रोल करना, ऐसी पॉलिसीज बनाना जिसके थ्रू मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जा सके कि मार्केट में अगर मनी बहुत ज्यादा हो गई तो भी समस्या है, मैं बता चुका हूं। मार्केट में मनी कम रही, लोगों के पास पैसा नहीं रहा, तो भी ये बहुत बड़ी समस्या होती है। तो बेसिकली आरबीआई क्या करता है, आरबीआई अपनी Monetary Policy के थ्रू मार्केट के अंदर ओवरऑल मनी जो सप्लाई है, जो मार्केट के अंदर हो रहा है, जो देश के अंदर ओवरऑल मनी सप्लाई हो रहा है इकोनॉमी के अंदर, उस मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है। छोटा सा डेफिनेशन देखिए, डेफिनेशन क्या लिखा है, monetary policy is set of tools. एक एक पॉइंट को समझिएगा। Monetary policy is a set of tools, ये कुछ सेट ऑफ टूल्स हैं, कुछ ऐसे बोला ना मैंने, मान लीजिए हथियार है, जिन हथियारों की सहायता से मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। कौन यूज करता है? क्या भारत सरकार करती है Monetary Policy का यूज? क्या भारत सरकार इन सेट ऑफ टूल्स का यूज करती है? क्या Monetary Policy भारत सरकार बनाती है? नहीं। याद रखिएगा, Monetary Policy कौन बना रहा है? Monetary policy is set of tools used by the nation's central bank. जिस भी देश का हर देश का एक सेंट्रल बैंक होता है, तो उस देश का सेंट्रल बैंक इन पॉलिसीज का यूज करता है। मतलब ये चीज कहीं ना कहीं समझ में आ रही है कि मार्केट के अंदर अगर महंगाई को कंट्रोल करना है तो ये आरबीआई की भी जिम्मेदारी होती है, ये सेंट्रल बैंक की भी जिम्मेदारी होती है। मतलब ये जो टूल्स का यूज किया जा रहा है मार्केट के अंदर, जो मनी को कंट्रोल करने का काम कर रहा है, वो नेशन सेंट्रल बैंक कर रहा है। और हमारे देश में हमारा सेंट्रल बैंक कौन है? हमारा सेंट्रल बैंक है आरबीआई, मतलब reserve bank of India, to control overall money supply, to control the overall money supply. याद रखिएगा, Monetary Policy टूल्स का यूज इसलिए किया जाता है ताकि मार्केट के अंदर जो मनी का सप्लाई है, कितना पैसा आ रहा है इकोनॉमी के अंदर, उस सप्लाई को कंट्रोल किया जा सके। ज्यादा भी गड़बड़ है और कम भी गड़बड़ है। क्यों गड़बड़ है आगे बताऊंगा मैं आपको। तो ये आपकी होती है एक Monetary Policy. अब ये मेंशन कहां पर है कि आरबीआई जो है वो Monetary Policy टूल्स का यूज करके मार्केट से इन्फ्लेशन को, महंगाई को कम करेगा। मेन मकसद क्या होता है आरबीआई का इन Monetary Policy टूल्स का यूज करके कि महंगाई को कम किया जा सके, महंगाई को कंट्रोल किया जा सके और एक ओवरऑल ग्रोथ इकोनॉमी की बनी रहे। तो दैट्स वाई इस चीज को आरबीआई के एक्ट में मेंशन किया गया है। कौन सा एक्ट? आरबीआई एक्ट 1934। आरबीआई एक्ट 1934 में Monetary Policy को मेंशन किया गया है। ये आरबीआई की जिम्मेदारी है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी है। तो Monetary Policy कौन बना रहा है? आरबीआई बना रहा है। भारत सरकार भी ऐसी कोई पॉलिसी बनाती है क्या मार्केट के अंदर इन्फ्लेशन को, मनी को कुछ कंट्रोल करने के लिए? हाँ बनाती है। उस पॉलिसी को कहा जाता है फिस्कल पॉलिसी। याद रखिएगा, फिस्कल पॉलिसी जो है ये गवर्नमेंट बनाती है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का काम है। बट जब मैं Monetary Policy की बात कर रहा हूं तो ये आरबीआई का काम होता है। फिस्कल पॉलिसी आगे की क्लासेस में हम पढ़ेंगे। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो Monetary Policy पढ़ने वाले हैं। ये समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। आई होप ये क्लियर हो रहा होगा। तो ये होती है आपकी मॉनेटरी पॉलिसीज। अब मॉनेटरी पॉलिसीज में मैंने आपको बताया कि इसमें डिफरेंट डिफरेंट टूल्स का यूज किया जाता है। टूल्स मतलब आप कह सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स का यूज किया जाता है। अलग तरह के हथियार हैं, अलग अलग तरह की मेथड्स हैं, जिन मेथड्स के थ्रू मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। कभी मनी के फ्लो को बढ़ाने का काम भी कर दिया जाता है, कभी मार्केट में मनी के फ्लो को कम करने का भी काम किया जाता है इन टूल्स के द्वारा। अब यहां पर बेसिकली दो तरह की मॉनेटरी पॉलिसीज होती है। Monetary Policy का काम क्या है बता चुका हूं मैं, मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कंट्रोल करना। अब इसमें दो तरीके की मॉनेटरी पॉलिसीज होती है। पहली आपकी होती है एक्सपांशनरी Monetary Policy. एक्सपांशनरी नाम से क्लियर हो रहा है। देखो Economics के अंदर जब भी कोई टर्म समझ में नहीं आता है, मेरी हमेशा इस बात को याद रखना, तो टर्म्स को क्या है डिवाइड कर लो, अलग-अलग कर लो, उसको अलग-अलग कर लोगे ना तो चीज समझ में आ जाएगा। जिससे नाम क्या लिखा एक्सपांशनरी। एक्सपांशन मतलब क्या होता है बढ़ाना। जब मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को बढ़ाना होता है, जब मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को बढ़ाना होता है तो जिन पॉलिसीज का यूज किया जाता है उन्हें कहा जाता है एक्सपांशनरी पॉलिसीज। दूसरा आता है कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी, कॉन्ट्रैक्शनरी का क्या मतलब होता है? मार्केट के अंदर से मनी के फ्लो को कम करना। कम करने को क्या कहते हैं? कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। तो कॉन्ट्रैक्शन पॉलिसीज में बेसिकली इस बात पे ध्यान दिया जाता है कि किस तरीके से मार्केट में मनी के फ्लो को कम किया जाए, कि जब इकोनॉमी में पैसा बहुत ज्यादा हो गया है, मार्केट के अंदर पैसा बहुत ज्यादा हो गया है, तो उस पैसे को निकालना मार्केट से, और जब इकोनॉमी में या मार्केट में पैसा बहुत कम है तो उस पैसे को मार्केट के अंदर इन्फ्लक्स करना, उस पैसे को मार्केट के अंदर लेकर आना ताकि मार्केट में पैसा आए। तो दो तरह की पॉलिसीज होती है, पहली होती है एक्सपांशनरी पॉलिसी, दूसरी होती है आपकी कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी। थोड़ा सा इसको मैं और डिटेल में बताता हूं क्योंकि समझ में आना आपके जरूरी है। आप अगर आगे किसी बड़ी एग्जामिनेशन की भी तैयारी करेंगे, आप सीएससी की तैयारी करेंगे, या आप अगर आप आगे जाके अभी आप यूपीएससी ही एक एग्जामिनेशन को कंडक्ट करता है, सीएपीएफ की मैं बात कर रहा हूं, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस की एक एग्जामिनेशन है, असिस्टेंट कमांडेंट उस पोस्ट को आप पा लेते हैं अगर आप उस एग्जामिनेशन को क्रैक करते हैं, उसमें भी economics का बहुत बड़ा वेटेज होता है और वो एग्जामिनेशन मेरे हिसाब से हर ग्रेजुएट को देना चाहिए। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एक्सपांशनरी पॉलिसी। एक्सपांशनरी के अंदर क्या आ रहा है? Injecting more money into the market. जब मार्केट के अंदर और पैसे को इंजेक्ट करने की जरूरत पड़ती है, मतलब क्या हो रहा है कि मार्केट में पैसा नहीं है, लोगों के पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है, मार्केट में पैसा नहीं ले है। अब मार्केट में अगर पैसा नहीं होगा तो इसका सीधा सीधा नुकसान किसको होता है? इसका सीधा सीधा नुकसान होता है प्रोडक्शन को। इसको एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए किसी देश की इकोनॉमी में लोगों के पास पैसा है ही नहीं, उस देश में कुछ फैक्ट्रीज हैं जो कुछ चीजों का प्रोडक्शन करती है। मान लीजिए कार की कुछ फैक्ट्रीज है जो कार का प्रोडक्शन करती है। अब जब लोगों के पास पैसा है ही नहीं तो क्या उन कार की डिमांड्स होगी? ऑब्वियसली नहीं होगी। डिमांड तब होती है जब लोगों के पास परचेस करने की कैपेसिटी हो। पर ऐसी कंडीशन में लोगों के पास पैसा ही नहीं है, मतलब लोगों के पास किसी चीज को परचेस करने की कैपेसिटी नहीं है, लोगों का जो परचेसिंग पावर कैपेसिटी है या परचेसिंग पावर है वो बहुत कम हो गया है। तो ऐसी कंडीशन में उन कार्स को कोई परचेस नहीं करेगा। जब कार्स को परचेस नहीं किया जाएगा तो प्रोडक्शन क्या हो जाएगा? धीरे धीरे ठप हो जाएगा, बंद हो जाएगा। जब प्रोडक्शन बंद हो जाएगा तो जो लोग उस इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं उनके पास जॉब रहेगा क्या? नहीं रहेगा। कोविड के टाइम ऐसा ही हुआ था ना, लोगों की जॉब्स चली गई थी। क्यों चली गई थी कोविड के टाइम पे जॉब्स? बिकॉज प्रोडक्शन ठप हो गया था। तो दिक्कत है मार्केट के अंदर अगर मनी नहीं है तो बहुत बड़ी समस्या है, इकोनॉमी क्या है धीरे धीरे डाउन होने लगती है। तो ऐसी कंडीशन में मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को बढ़ाने के लिए इस पॉलिसी का यूज किया जाता है। नाम से क्लियर हो रहा है, एक्सपांशनरी पॉलिसी। याद रखिए मैं इतना डिटेल में आपको इसलिए समझा रहा हूं बिकॉज economics कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं है कि आपने एक बार पढ़ लिया और आपको मगअप हो जाएगा, याद हो जाएगा। इसे समझना पड़ता है, अंडरस्टैंडिंग आपकी होनी चाहिए इस सब्जेक्ट के लिए, याद रखिएगा। तो इसमें बेसिकली क्या किया जाता है, injecting more money into the market की मार्केट में जब और ज्यादा पैसा को इंजेक्ट करना है, इसके लिए क्या करती है गवर्नमेंट, जो इंटरेस्ट रेट्स होते हैं, बेसिकली अगर मैं बात करूं कि इंटरेस्ट रेट्स को कम कर देती है, Monetary Policy का टूल्स का यूज करके इंटरेस्ट रेट्स को कम कर देती है बैंक के। अब बैंक के इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया तो उससे मार्केट में पैसा कैसे आ जाएगा, ये सवाल आ रहा होगा आपके मन में। मैं एग्जाम्पल के तौर पर बात करता हूं, हम इसी एग्जाम्पल पे आते हैं। यहां पर कंपनीज थी जो कार बना रही थी, हमने देखा था कि कुछ कंपनीज कार बना रही है, पर समस्या ये है कि मार्केट में लोगों के पास पैसा है नहीं, तो कंपनीज ये कार तो बना रही है पर इसे कोई परचेस नहीं कर रहा है। अब यहां पर क्या होता है कि बैंक, बैंक्स ये कहते हैं कि ठीक है, इस कार को परचेस करना है अगर किसी को, अगर कोई व्यक्ति बैंक से लोन लेता है तो उसे सिर्फ दो परसेंट इंटरेस्ट ही देना पड़ेगा लोन के ऊपर, उसे सिर्फ दो परसेंट इंटरेस्ट रेट ही देना पड़ेगा लोन के ऊपर। अब लोग जो पीपल हैं वो इस लोन को लेने के लिए एग्रेसिवली वर्क करेंगे, मतलब लोन जो है ये मार्केट के अंदर इस लोन को प्रमोट किया जा रहा है। जब लोन का अमाउंट या कह सकते हैं कि लोन का जो इंटरेस्ट है वो कम होगा तो क्या ज्यादा लोग लोन लेंगे मार्केट में? हाँ, ज्यादा लोग लोन लेंगे। अब यहां पर सिर्फ कार परचेस करने की बात नहीं है, अगर किसी को नई फैक्ट्री डालना है, नया स्टार्टअप शुरू करना है, या कोई भी ऐसी नई चीज करना है जिसके थ्रू वो प्रोडक्शन को बढ़ावा दे रहा है, तो मार्केट में मनी का फ्लो फिर धीरे-धीरे बढ़ने लगेगा, क्योंकि लोगों के पास मार्केट में पैसा आना शुरू हो जाएगा। क्यों? Because लोग लोन लेना शुरू कर देंगे। और लोन लेना शुरू क्यों कर रहे हैं? एक ही रीजन है कि बैंक का जो रेट है उसको क्या कर दिया, इंटरेस्ट रेट को बहुत कम कर दिया है। अगेन मैं मेरे कार वाले एग्जाम्पल पे आ रहा हूं। पहली कंडीशन थी लोगों के पास पैसा नहीं था तो लोग कार को परचेस नहीं कर रहे थे, और उस समय मान लेते बैंक के रेट भी बहुत ज्यादा थे, तकरीबन पांच परसेंट बैंक रेट चल रहा था उस टाइम पे, इंटरेस्ट रेट चल रहा था कार लोन के ऊपर। बट गवर्नमेंट ने इस पॉलिसी का यूज करा और बैंक के जो रेट्स थे, जो लोन के रेट्स था, जो इंटरेस्ट रेट था, उसको कम कर दिया। वो पांच परसेंट से कम करके कितने पे आ गए हैं? दो परसेंट पे आ गए। अब जब दो परसेंट पे आ गए हैं तो लोग, जितने भी लोग हैं वो लोन लेने के लिए इनकरेज होंगे, उनको लगेगा कि हाँ लोन लेना चाहिए because interest rate काफी कम है, आगे जाके कभी भी बढ़ सकता है, तो इससे अच्छा अभी लोन ले लो। और जब वो लोन लेंगे तो मार्केट के अंदर मनी का फ्लो बढ़ जाता है। सिर्फ ये कार की बात नहीं है, कार के अलावा जो दूसरे सेक्टर्स हैं, चाहे होम लोन्स की बात की जाए, चाहे कॉर्पोरेट लोन्स की बात की जाए, चाहे प्रोडक्शन या प्लांट डालने के लिए कोई व्यक्ति लोन ले रहा है, वो लोन लेने के लिए प्रमोट होगा। क्यों? क्योंकि रेट्स काफी कम आ रहे हैं ना, कम इंटरेस्ट रेट पे ज्यादा लोग लोन लेते हैं। आप खुद सोचिए, आपको कार लेना है, आज दस परसेंट का इंटरेस्ट रेट चल रहा है कार परचेस करने के लिए, पांच दिन बाद आपको पता लगता है कि वो दस परसेंट सीधे पांच परसेंट में कन्वर्ट हो गए, तो आप कार ले लेंगे? हाँ ले लेंगे, because आपके मन में रहेगा कि अभी इंटरेस्ट रेट बहुत कम है, अभी ले लेते हैं, आगे जाके पता नहीं कितना बढ़ जाए। तो ये एक तरीका होता है एक्सपांशनरी पॉलिसी के अंदर, इसमें प्रमोट किया जाता है किस चीज को, स्पेंडिंग्स को, खर्चा करने को, कि जिस व्यक्ति का कार लेने का मूड नहीं था वो भी कार लेने की सोच लेगा कि अरे रेट कम है, इंटरेस्ट रेट ले लेता हूं अभी। साथ ही साथ बोरोइंग के लिए भी इसको इंकरेज किया जाता है लोगों को। बोरोइंग मतलब लोन्स की बात कर रहे हैं, लोन ही ले रहे हैं ना, तो ये एक तरीका होता है Monetary Policy के अंदर, इसे कहा जाता है एक्सपांशनरी पॉलिसी। और इसका जो मेन एम होता है वो ये होता है कि मार्केट के अंदर मनी का सप्लाई बढ़ जाए, सबसे बड़ा एम यही है। तो ये आपकी थी एक्सपांशनरी पॉलिसी। इसमें भी यही Monetary Policy टूल्स का यूज किया जाता है, आरबीआई टूल्स का यूज करता है। देखो Monetary Policy के टूल्स का यूज करके मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को आप बढ़ा भी सकते हो, जिसे यहां पर बढ़ा रहे थे, और मार्केट से मनी के फ्लो को कम भी कर सकते हैं सेम टूल्स का यूज करके। कैसे, वो आगे बताऊंगा मैं एग्जांपल के थ्रू। आप अभी सिर्फ ये समझते जाइए, आई होप क्लियर हो रहा होगा, बिकॉज मैं एग्जाम्पल के थ्रू इसलिए समझा रहा हूं ताकि एक एक बात समझ में आ जाए। ये मत समझना कि अरे तो बड़ी सिंपल सी चीज थी तो मैं इसको स्किप कर देता हूं, नहीं, स्किप कुछ भी मत करिएगा। बेसिक सबसे जरूरी है, बेसिक्स अगर क्लियर नहीं हुए तो एग्जामिनेशन क्लियर नहीं होगा, याद रखिए इस बात को। दूसरी पॉलिसी क्या थी हमारी, कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी। कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में हम क्या कर रहे थे, मार्केट से मनी के फ्लो को कम कर रहे थे। मतलब मार्केट में मनी का फ्लो बहुत ज्यादा है, बहुत पैसा आ गया मार्केट में, मार्केट से मनी के फ्लो को कम करने के लिए extract the money flow from the market, market से मनी फ्लो को कम करने के लिए इस पॉलिसी का यूज किया जाता है। कॉन्ट्रैक्शन, मनी के फ्लो को रोकना है। इसमें क्या किया जाएगा, इसमें इन्फ्लेशन को कम करने के लिए इस टूल का यूज किया जाता है। देखिए एक पॉइंट हमेशा याद रखिएगा, मार्केट में अगर मनी का फ्लो बहुत ज्यादा है, बहुत पैसा है मार्केट के अंदर, तो इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन मतलब महंगाई बहुत ज्यादा रहेगी, महंगाई बहुत हाई हो जाती है। ऐसा क्यों होता है, एक सिंपल से एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। होता यह है, चलिए मैं इसको छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू ही आपको बता देता हूं। मान लीजिए हमारा मार्केट है, मार्केट मतलब हमारी इकोनॉमी है, सारे लोगों के पास, लगभग 80% लोगों के पास बहुत सारा पैसा है ना, सबके पास पैसा है, 80% लोगों के पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ मनी है उनके पास, मतलब उन लोगों का परचेसिंग पावर बहुत ज्यादा है। परचेसिंग पावर का मतलब होता है किसी व्यक्ति की किसी चीज को खरीदने की क्षमता, उसे कहा जाता है परचेसिंग पावर। अब मार्केट में जितनी भी चीजें, मान लीजिए कोई चीज 10 रुपए की है, कोई चीज 20 रुपए की है, कोई चीज 30 रुपए की है, तो जितने भी लोग जिनके पास परचेसिंग पावर जिनका ज्यादा है, जिनके पास बहुत पैसा है, वो इन सारी चीजों को परचेस कर सकते हैं क्या? हाँ, बड़ी आसानी से वो इन चीजों को परचेस कर सकते हैं। पर मान लेते हैं कि जैसे जैसे लोगों के पास परचेसिंग पावर बढ़ता जाएगा, लोगों के पास पैसा बढ़ता जाएगा, लोगों की किसी भी चीज को परचेस करने की क्षमता बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे मार्केट में चीजें भी महंगी होती जाती। अब मान लो ये 10 रुपए की चीज हो जाएगी 15 रुपए की, ये बीस रुपए की हो जाएगी पच्चीस रुपए की, और ये तीस रुपए की चीज हो जाएगी पैंतीस रुपए की। क्या तब भी ये लोग उसको परचेस कर पाएंगे? हाँ कर पाएंगे, क्योंकि सबके पास पैसा है ना, परचेसिंग पावर ज्यादा है। तो इन्फ्लेशन के बाद भी ये लोग उस चीज को परचेस कर रहे हैं। इससे होता क्या जाएगा कि धीरे धीरे मार्केट में जो कमोडिटीज का प्राइस है ना, ये लगातार इंक्रीज होता जाएगा। ये पंद्रह जो है ये बीस हो जाएगा, ये जो पच्चीस है ये तीस हो जाएगा, और ये जो पैंतीस है ये चालीस हो जाएगा। देखिए तो क्यों इंक्रीज हो जाएगा? Because लोगों के पास क्षमता है ना चीजों को परचेस करने की, लोगों का परचेसिंग पावर है काफी अच्छा, वो चीजों को परचेस कर सकते हैं। That's why market में ज्यादा मनी का होना भी नुकसान होता है, क्योंकि मार्केट में मनी का फ्लो अगर बहुत ज्यादा है तो इससे क्या बढ़ता है? सीधा सीधा इन्फ्लेशन बढ़ता है, महंगाई बढ़ती है। देखिएगा आप, अब इसीलिए तो यह होता है कि जिन शहरों में लोगों के पास अच्छा खासा पैसा होता है, मतलब जिन शहरों में आप देखेंगे कि जिन शहरों की इकोनॉमी बहुत अच्छी है, लोगों का परचेसिंग पावर बहुत अच्छा है, कुछ ऐसे शहर जैसे बेंगलुरु की बात कर ली जाए, नोएडा की बात कर ली जाए, जहां पर लोग जॉब करते हैं, खर्चा कर सकते हैं ना ज्यादा अमाउंट ऑफ मनी, तो वहां पर महंगाई, चीजों के भाव भी बढ़े हुए रहते हैं। क्यों? पे करने के लिए तैयार है लोग। That's why अगर पूरे देश की इकोनॉमी में भी यही हालत रही तो भले अस्सी परसेंट लोग हम बात कर रहे हैं कि उनके पास पैसा है, पर वो बचे हुए बीस प्रतिशत लोगों के पास थोड़ी ना पैसा है, उनके लिए तो महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है। That's why market में मनी का ज्यादा होना यह भी बहुत बड़ी समस्या है, इससे कंट्रोल करना भी जरूरी है। और इसके लिए जिस पॉलिसी का यूज किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी, जिसमें मार्केट से मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। मनी के फ्लो को कंट्रोल कैसे करते हैं? ताकि मार्केट में और मनी ना आए, जितना है उतने में सहम जाए। अब देखिए इसमें क्या किया जाता है, इसमें इंटरेस्ट रेट को रेस कर दिया जाता है, इंटरेस्ट रेट्स इसके अंदर बढ़ा दिए जाते हैं। अब बढ़ाने का क्या फायदा इंटरेस्ट रेट, इसको भी एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए मार्केट में बैंक्स पहले पांच प्रतिशत के रेट के ऊपर कार लोन प्रोवाइड कर रहे थे, ठीक है, तो बहुत सारे लोग कार लोन ले रहे थे बिकॉज पांच परसेंट का ही रेट था। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और आरबीआई चिंतित हो गए कि मार्केट में इस तरीके से तो महंगाई बढ़ती जा रही है, बिकॉज ज्यादा लोग कार परचेस कर रहे हैं, ज्यादा लोगों के पास ये क्षमता है कि वो गाड़ी परचेस कर सकें, तो हो सकता है कार के प्राइसेस भी बढ़ते जाएंगे। कार में सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूं आपको ताकि आपको समझ में आ जाए। अब ऑब्वियसली जब ज्यादा लोग किसी चीज को परचेस करने के लिए तैयार हैं, रेडी हैं, तो क्या होगा, उस चीज के प्राइस भी बढ़ेंगे, इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा। और ज्यादा लोग पांच परसेंट के रूप में जब पांच परसेंट ही रहेगा इंटरेस्ट रेट, तो ज्यादा लोग कार लोन भी लेंगे। क्यों? बिकॉज लोग इंटरेस्टेड तो होते ही हैं, साथ ही साथ जब लोअर रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, याद रखना मेरी इस बात को, तो लोग इनकरेज होते हैं लोन लेने के लिए। जिनको जरूरत नहीं है ना कार की, वो भी बोलेंगे अरे ले लेते हैं, पांच परसेंट का तो इंटरेस्ट रेट लग रहा है। अब इस पॉलिसी में क्या किया जाता है, रेट्स को हाई कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है। कैसे बढ़ाते हैं? अभी एग्जैक्टली नहीं बढ़ाया जाता है, आरबीआई इन टूल्स का यूज करके बैंक के रेट्स को बढ़ा देता है, इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देता है। अब मान लो ये जो पांच परसेंट का रेट था, ये हो गया पंद्रह परसेंट। अब पंद्रह परसेंट पे क्या लोग कार लोन लेंगे? नहीं, कम लोग कार लोन लेंगे, लेंगे बट बहुत कम लोग कार लोन लेंगे। पांच परसेंट पे बहुत सारे लोग कार लोन ले रहे थे, तो मार्केट में मनी का फ्लो बढ़ता जा रहा था। पर जब इस रेट को मैंने और बढ़ा दिया, पंद्रह परसेंट कर दिया, पांच परसेंट पे अगर सौ लोग कार लोन ले रहे थे तो पंद्रह परसेंट पे मान के चलिए सिर्फ दस लोग ही कार लोन लेंगे, बिकॉज रेट बहुत ज्यादा है, दस परसेंट बढ़ गया है। तो इसके थ्रू हमने क्या किया, मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल कर लिया, मार्केट में और ज्यादा मनी नहीं गई, लोगों ने और ज्यादा लोन नहीं लिया, मनी के फ्लो को हमने क्या करा, कंट्रोल कर लिया। तो याद रखिएगा इस तरह की पॉलिसीज के अंदर हम क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को क्या कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं। याद रखिएगा, मतलब कम कर लेते हैं। क्लियर हो रहा है पॉइंट? आई होप चीजें समझ में आ रही होगी। पर यहां एक समस्या है, बहुत बड़ी समस्या होती है कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में। क्या समस्या होती है? इट मे इंक्रीज अनएम्प्लॉयमेंट। ये अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज कर देता है। क्यों? अभी बताया था मैंने आपको, जब पंद्रह परसेंट लोन परसेंट पे कार लोन लेंगे तो कितने लोग कार लोन ले रहे थे? केवल दस लोग ही कार लोन ले रहे थे। और जब पांच परसेंट था कार लोन का रेट, इंटरेस्ट रेट, तो कितने लोग ले रहे थे? सौ लोग ले रहे थे। अब प्रोडक्शन कहां ज्यादा हो रहा था? पांच परसेंट पे। पंद्रह परसेंट पे प्रोडक्शन भी तो कम चला गया। जब प्रोडक्शन ही नहीं होगा, मैंने शुरुआत में ही बताया, जब प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो लोगों की जरूरत क्यों पड़ेगी फैक्ट्रीज में। इसीलिए कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में एक थोड़ी समस्या होती है ये कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने के चांसेस इसमें हंड्रेड परसेंट होते हैं। मैं हंड्रेड परसेंट बोलूंगा, हो सकता है कोई दूसरा इकोनॉमिस्ट इसको, अ, ट्वेंटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट बोले, पर मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट चांसेस होते ही हैं, क्योंकि डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ता है प्रोडक्शन के ऊपर, सीधी सीधी बात है। तो याद रखिएगा, मॉनेटरी पॉलिसीज के टूल्स का यूज करके मार्केट से जब मनी को कम किया जाता है, मनी के फ्लो को कम किया जाता है, तो उन पॉलिसीज को कहा जाता है कॉन्ट्रैक्शनरी monetary policy. इसमें इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ा दिया जाता है, पर समस्या इसके साथ यह है कि इट मे इंक्रीज अनएम्प्लॉयमेंट, इट मे नहीं, इट डेफिनेटली इंक्रीज अनएम्प्लॉयमेंट। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। अब दो तरह की हमने चीजें देख ली कि कौन-कौन सी पॉलिसीज हैं, किस तरीके की पॉलिसीज एक होती हैं यहाँ पर एक्सपांशनरी, जिसमें मार्केट में मनी के फ्लो को बढ़ाने की हम बात करते हैं, एक है कॉन्ट्रैक्शनरी जिसमें मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कम करने की बात की जाती है। चलिए अब आगे समझते हैं कि आगे क्या है। अब Monetary Policy के ऑब्जेक्टिव्स की बात करें, देखिए सीधी सी बात है, Monetary Policy का जो एक मेजर ऑब्जेक्टिव है जिसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कंट्रोल करना। अब मनी के फ्लो को कंट्रोल करेंगे तो फायदे क्या हैं, मैंने बता दिया। मनी का फ्लो ज्यादा रहा तो मार्केट में इन्फ्लेशन बढ़ेगा, महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, बिकॉज मनी की अवेलेबिलिटी है, लोगों के पास पैसा है तो उनका परचेसिंग पावर बढ़ जाता है और महंगाई बढ़ जाती है। मार्केट के अंदर अगर मनी का फ्लो बहुत कम रहा, मतलब मार्केट में पैसा है ही नहीं, जैसे कोविड नाइनटीन के टाइम पे हुआ था, पैसा ही नहीं था मार्केट के अंदर, तो क्या है, लोगों का परचेसिंग पावर कम हो जाता है, लोग किसी चीज को परचेस नहीं कर पाएंगे, और अगर लोगों का परचेसिंग पावर कम हुआ तो सीधे-सीधे बात आती है अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर, गरीबी ज्यादा बढ़ जाएगी, लोगों के पास जॉब्स नहीं रहेंगे और बहुत सारे जो है नुकसान इसके रहते हैं। अब इसके अलावा भी इसके कई सारे ऑब्जेक्टिव हैं कि Monetary Policy के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, क्यों मॉनेटरी पॉलिसीज को यूज किया जाता है मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए। देखिए बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, जैसे minimise the rate of unemployment, हमने देख लिया इसको कि अनएम्प्लॉयमेंट का रेट मिनिमाइज किया जाए। मार्केट के अंदर मनी के फ्लो अगर बहुत कम हो गया तो क्या होगा, लोग चीजों को परचेस नहीं करेंगे और प्रोडक्शन कम हो जाएगा, प्रोडक्शन कम हो गया तो अनएम्प्लॉयमेंट की रेट बढ़ेगी। तो इसलिए भी जरूरी है कि मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जाए मॉनेटरी पॉलिसीज के थ्रू। इसके अलावा maintains the exchange rate of currency, currency के एक्सचेंज रेट को मेंटेन करने के लिए भी Monetary Policy की जरूरत पड़ती है। क्यों, समझिए इस चीज को। मार्केट में अगर बहुत ज्यादा इकोनॉमिकल ग्रोथ नहीं हुई, इंडियन इकोनॉमी बहुत ज्यादा स्लगिश लेवल पे चल रही है, इकोनॉमी बहुत कमजोर है, तो हमारा रुपया बहुत कमजोर हो जाता है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। दैट्स वाई उसको मजबूती बनाए रखने के लिए, उसे उठाने के लिए Monetary Policy का यूज किया जाता है। इसके अलावा determine interest rate of short term credits, जो शॉर्ट टर्म लोन्स होते हैं उनके इंटरेस्ट रेट को एक फ्लेक्सिबल लेवल पर बनाए रखने के लिए, ऐसा नहीं कि बहुत रिजिड हो जाए, इसके लिए इसका यूज किया जाता है। इसके अलावा maintain the rate of inflation, महंगाई की जो दर होती है जो एक्सेप्टेबल कितनी है, 4% है, प्लस माइनस 2% का इसमें रहता है। अभी आगे बताऊंगा मैं क्या मतलब है इसका, उसको मेंटेन करने के लिए। इसके अलावा मनी सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए, मनी सप्लाई रेगुलेट करने के लिए भी Monetary Policy की का यूज किया जाता है। तो ये सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं इसके। अब, अब समझिएगा इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज है। Monetary Policy बनाना ये किसका काम है? Monetary Policy बनाना तो काम होता है हमारे सेंट्रल बैंक का, जो हमारे केस में कौन है, आरबीआई है। आरबीआई का एक काम है कि वो मॉनेटरी पॉलिसीज के जो टूल्स हैं उनके थ्रू मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कंट्रोल करें। पर इसी चीज को लेकर एक एग्रीमेंट हुआ था जिसे द Monetary Policy फ्रेमवर्क के नाम से जाना जाता है। एक एग्रीमेंट हुआ था 2015 में। एग्रीमेंट हुआ है तो किस किस के बीच में हुआ था? भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और आरबीआई के बीच में हुआ था कि आरबीआई का एक काम रहेगा, याद रखिएगा इस एग्रीमेंट में लिखा है ये चीज कि आरबीआई का ये काम रहेगा कि मार्केट के अंदर जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल करके रखे ताकि मार्केट में चीजों के प्राइस में एक स्टेबिलिटी आए, मेंटेनिंग द प्राइस स्टेबिलिटी। समझ रहे हैं आप, प्राइस स्टेबिलिटी कैसे मेंटेन होगी? मान लीजिए आज मार्केट के अंदर कोई चीज 25 रुपए की है, अगर 10 दिन में वो 30 रुपए की हो गई तो क्या प्राइस स्टेबिलिटी मेंटेन हो रही है क्या? नहीं, मेंटेन नहीं हुई है। यहां तो क्या बढ़ गया, इन्फ्लेशन बढ़ गया है। कितने परसेंट से बढ़ा इन्फ्लेशन बताइएगा अगर आपको पता हो तो, थोड़ा सा मैथमेटिक्स लगेगा, हालांकि एग्जामिनेशन में पूछेंगे नहीं आपसे, फिर भी समझिए आपको सिर्फ ये 5 रुपए का अंतर लग रहा है, पर जब आप इसका परसेंटेज निकालेंगे तो वो बहुत ज्यादा निकलने वाला है। समझ, समझने के लिए जरूरी है कि अगर मार्केट में किसी चीज का प्राइस 10-15 रुपए भी बढ़ रहा है ना, तो वो समस्या है बहुत बड़ी देश के लिए।
इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। आज की तारीख में महंगाई बहुत बढ़ गई है, क्यों बढ़ गई है सोच कर देखिएगा, कहीं ना कहीं इसका रीजन हमारे ऑयल के प्राइसेस भी हैं। क्रूड ऑयल की मैं बात कर रहा हूं, पेट्रोल इतना महंगा है कि ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट लगातार बढ़ता जाता है और जो पांच रुपए की चीज है वो आप तक पहुंचते पहुंचते पंद्रह रुपए की हो जाती है। तो हर चीज का इंपैक्ट पड़ता है। अब इस पे आ जाते हैं हमारे टॉपिक पे। इस एग्रीमेंट में यह कहा गया कि आरबीआई की जिम्मेदारी रहेगी कि प्राइस को स्टेबल बना के रखे। प्राइस स्टेबिलिटी की बात की गई, मतलब सीधे सीधे बात की जा रही थी यहां पर इन्फ्लेशन की। इन्फ्लेशन का मतलब होता है यहां पर महंगाई। अब महंगाई की जो एक्सेप्टेबल रेट है कि कितनी महंगाई एक्सेप्टेबल है वो चार परसेंट होती है कि ठीक है फोर परसेंट तक अगर महंगाई है तो वो ठीक है। ये प्लस माइनस टू होता है। प्लस माइनस टू मतलब अगर मैं प्लस की बात करूं तो चार परसेंट से छह परसेंट तक हो सकती है, चार परसेंट से दो परसेंट तक भी हो सकती है, बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। मैंने बताया कि बहुत कम महंगाई अगर हुई ये भी बहुत गड़बड़ है। अगर महंगाई बहुत ज्यादा कम हो गई ना तो भी देश ग्रो नहीं करता है, अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या आ जाएगी महंगाई बहुत कम हो गई तो। हाँ, आपको लग रहा होगा कि अरे ऐसा कैसे, हाँ ऐसा ही है, समझ के चलिएगा, क्योंकि जब चीजों की डिमांड ज्यादा बढ़ जाएगी प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, पर डिमांड तो रहेगी नहीं, तो बहुत सारी चीजें इसके अंदर रहती है। तो ये याद रखिएगा जो एक्सेप्टेबल इन्फ्लेशन है वो चार परसेंट है, उसको प्लस माइनस टू परसेंट के हिसाब से भी कैलकुलेट किया जाता है। तो ये चीज याद रखिएगा। एग्जाम्पल में कुछ पॉइंट्स हैं जो कि मैं आपको बता चुका हूं। तो ये एक monetary policy फ्रेमवर्क लाया गया था, किस किस के बीच में, भारत सरकार के बीच में और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बीच में, जो कि आया था दो हज़ार पंद्रह के दौरान। और आज की तारीख में जो monetary policy टूल्स का यूज करके मार्केट में इन्फ्लेशन को कम किया जाता है, मार्केट में मनी सप्लाई को कम किया जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है, वो कौन कर रहा है, वो आरबीआई करता है। याद रखो, भारत सरकार फिस्कल पॉलिसीज बनाती है, monetary policy किसकी है, वो आरबीआई का टूल है। अब सवाल ये आता है एक और कि मॉनेटरी पॉलिसीज को बनाता कौन है। जैसे आपने सुना होगा ना कि REPO RATE जो है वो वन परसेंट से बढ़ा दिया है या पॉइंट टू परसेंट से कम हो गया है। तो ये जो monetary policy है डिसाइड कौन कर रहा है कि इतना परसेंट रेट बढ़ाया जाएगा, इतना कम किया जाएगा, इसके लिए कमेटी है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसका नाम है monetary policy कमेटी, जिसे एमपीसी के नाम से जाना जाता है। और आरबीआई, हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1934 का जो एक्ट है, याद रखिएगा आरबीआई एक्ट 1934, आरबीआई एक्ट 1934 के सेक्शन 45 ZB में इसका उल्लेख है monetary policy कमेटी का। मतलब ऐसा नहीं है कि मन से कुछ हो रहा है। आरबीआई का जो ऑफिशियल एक्ट है, मैं आरबीआई एक्ट की बात कर रहा हूं 1934 वाला, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट की बात नहीं कर रहा हूं 1949 वाले, याद रखना लास्ट लेक्चर में देखा था ना, यहां पर आरबीआई एक्ट की बात कर रहा हूं, आरबीआई एक्ट 1934 वाला, उसका जो एक सेक्शन है सेक्शन 45 ZB के अंदर इसका वर्णन किया गया है। और जो पहली monetary policy कमेटी है वो 29 सितंबर 2016 में बैठी थी, पहली बार बनाई गई थी। इसके पहले ऐसा नहीं था कि कमिटीज नहीं थी, काम चल रहा था, मॉनेटरी पॉलिसीज बनाई जाती थी, पर एग्जैक्टली एमपीसी जैसी चीज नहीं थी। एमपीसी जो है वो पहली बार का फॉर्म की गई है, याद रखिएगा 29 सितंबर 2016। इसमें कितने मेंबर्स होते हैं, ये एक प्रश्न बहुत बार पूछा गया है वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर। इसमें टोटल छह मेंबर्स होते हैं।
टोटल सिक्स मेंबर्स होते हैं और जो एक कमेटी होती है इसे कम से कम साल में चार बार मिलना होता है। कम से कम चार बार इस कमेटी के मेंबर्स को एक साथ मिलना होता है, मीटिंग्स करनी होती है। याद रखिएगा चार बार मिलना होता है। टोटल मेंबर्स कितने हैं? छह मेंबर्स हैं और मीटिंग स्टार्ट करने के लिए जो कोरम होती है वो कोरम कितनी होती है इनकी? चार मेंबर्स की होती है कि छह मेंबर में से अगर चार मेंबर भी आ गए तो मीटिंग स्टार्ट कर दी जाएगी, ये डिसीजन ले सकते हैं। जैसे आपने देखा था ना पार्लियामेंट के लेक्चर में हमने देखा था कि लोकसभा का जो कोरम है वो कितना होता है, वो होता है वन बाय टेंथ। तो वैसे ही यहां पर इसका जो कोरम है वो छह मेंबर में से कितने मेंबर्स होने चाहिए? चार मेंबर होने चाहिए। चार मेंबर भी है तो कमेटी की मीटिंग सेशंस ये स्टार्ट करती है, डिसीजन से ले सकती है। अब आगे बात करते हैं कि मेंबर्स कौन-कौन से होते हैं। छह मेंबर की हम बात कर रहे हैं, भारत सरकार के भी कोई मेंबर्स होते हैं या सारे आरबीआई के मेंबर्स होते हैं? तो याद रखिएगा आरबीआई के जो गवर्नर होते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर होते हैं वो इसके चेयरमैन होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं। प्रश्न पूछा गया कि Monetary Policy कमेटी के चेयरमैन कौन होते हैं, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर। जो भी व्यक्ति आरबीआई के गवर्नर होंगे वो इसके एक्स ऑफिसर चेयरमैन बन जाएंगे Monetary Policy कमेटी के। इसके अलावा जो दूसरे मेंबर होते हैं, याद रखिएगा कितने मेंबर्स हैं यहां पर, छह मेंबर्स होते हैं। एक तो हो गए हमारे आरबीआई के गवर्नर, दूसरे होते हैं डिप्टी गवर्नर ऑफ आरबीआई, ये होते हैं in charge of monetary policy member, याद रखिएगा ये इंचार्ज होते हैं। तो एक डिप्टी गवर्नर ऑफ आरबीआई हो गए। इसके अलावा one officer of the Reserve Bank of India to be nominated by the central board, एक ऑफिसर जो होते हैं जो सेंट्रल बोर्ड जिन्हें नॉमिनेट करता है, ये भी इसके मेंबर होते हैं। टोटल तीन मेंबर्स हो गए। और जो बाकी बचे हुए तीन मेंबर्स होते हैं इन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है, मतलब भारत सरकार बाकी तीन मेंबर्स को नॉमिनेट करती है। तो ये समझ में आ रहा है कि तीन मेंबर्स तो आरबीआई वाले हो जाते हैं, गवर्नर, डिप्टी गवर्नर, इसको मिला के, और तीन मेंबर जो होते हैं उन्हें नॉमिनेट कौन कर रहा है, उन्हें नॉमिनेट करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार नॉमिनेट करती है। याद रखिएगा ये जो मेंबर्स होते हैं ये चार साल के फुल पीरियड के ऊपर रहते हैं, है ना, या अर्दन फर्दर ऑर्डर्स, चार साल का टेन्योर आप मान के चलिए, उससे पहले भी इनको हटाया जा सकता है, चेंजेस कुछ हो गए तो हटाया जा सकता है। और रीअपॉइंटमेंट के लिए ये एलिजिबल नहीं होते। इनकी बात कर रहा हूं मैं, जो तीन मेंबर्स है ना इनकी बात की जा रही है कि ये रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल यहां पर नहीं होते हैं। काफी इंपॉर्टेंट चीज है, नोट डाउन कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है, they are not eligible for the reappointment. आगे हम बात करते हैं, आगे बात की जाए कि जितने भी मेंबर्स होते हैं इन सबके वोट की वैल्यू एक जैसी होती है ना। एक छह मेंबर से हर मेंबर का अपना एक वोट होता है और सबकी वोट की वैल्यू एक जैसी होती है। और जब टाई वाली कंडीशन आ जाती है, इक्वालिटी वाली कंडीशन आ जाती है, तो जो गवर्नर है वो कास्टिंग वोट करते हैं। याद रखिएगा, इक्वालिटी वाली कंडीशन की मान लो पांच मेंबर्स की मीटिंग थी, पांच ही मेंबर्स आए, दो किसी चीज को लेकर सहमत थे, दो किसी चीज को लेकर सहमत नहीं थे। तो यहाँ पर जो कास्टिंग वोट है वो कौन करते हैं? वो गवर्नर करते हैं। कास्टिंग वोट याद आ रहा होगा, पार्लियामेंट के अंदर जो लोकसभा स्पीकर करते हैं ना कास्टिंग वोट, हाँ उसी की बात हम कर रहे हैं जब बराबर वाली स्थिति की हम बात करते हैं। तो ये Monetary Policy कमेटी याद रखिएगा, एग्जाम्पल एग्जामिनेशन के अंदर आपसे पूछा जा सकता है और कई एग्जाम्स में पूछा भी गया है कि Monetary Policy कमेटी में कितने मेंबर्स होते हैं। तो ये याद रखिएगा कि टोटल Monetary Policy कमेटी के अंदर छह मेंबर्स होते हैं। चलिए आगे अब हम बात करते हैं। अब Monetary Policy के दो तरह के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। पहला आपका होता है क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, दूसरा होता है क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स। इन इंस्ट्रूमेंट्स में क्या है, अलग अलग तरीके के टूल्स होते हैं जिनका यूज करके मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। अगर आपके एग्जामिनेशन की मैं बात करूं या CDS की बात की जाए, एनडीए की बात की जाए या सीएपीएफ की बात की जाए, तो इन सारी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के अंदर आपके जो क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको ज्यादा पूछा जाता है। जैसे REPO RATE आपका हो गया है, CRR हो गया है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो हो गया है, इनके बारे में आपसे ज्यादा पूछा जाएगा। तो आज हम क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में ही बात करेंगे। अब क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स होते क्या है, देखो नाम से क्लियर हो रहा है, मैंने बताया है कुछ भी नहीं करना Economics के अंदर। जब भी कोई टर्म समझ में नहीं आ रहा है तो समझने की कोशिश कैसे करना है, उस नाम को थोड़ा सा आप डिवाइड कर दीजिए। क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स, जब मार्केट में क्वांटिटी को कंट्रोल किया जा रहा है, किसकी क्वांटिटी को, मनी की क्वांटिटी को कंट्रोल किया जा रहा है, तो ये क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। अब क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर बहुत सारे टूल्स होते हैं, जैसे कि आपका लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी जिसको एलएएफ के नाम से जाना जाता है, इसके दो टूल्स हैं, repo rate, reverse repo rate, ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, डायरेक्टली भी पूछा जाता है, इनडायरेक्टली भी पूछा जाता है। आप अगर न्यूज़पेपर डेली रीडिंग करते हैं तो आप हर दो तीन महीने के अंदर देखते होंगे कि reverse REPO RATE कम हो गया है या REPO RATE बढ़ गया है, ये आपने पढ़ा होगा। तो ये बेसिकली होते क्या है ये हम जानेंगे। इसके बाद बैंक रेट के बारे में जानेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। Cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, इनके बारे में जानेंगे। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के बारे में जानेंगे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स हैं। ओपन मार्केट ऑपरेशंस के बारे में जानेंगे, ओएमओस कहते हैं। मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम के बारे में जानेंगे, एमएसएस के नाम से इसे जाना जाता है। तो ये कुछ टूल्स हैं जिनके बारे में हम जानेंगे। और आपके एग्जामिनेशन के अंदर जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो डायरेक्टली यहीं से आते हैं। देखिए डायरेक्टली या तो क्वेश्चन आपसे पूछ लेंगे या इनडायरेक्टली पूछेंगे। ये समझ के चलिए कि ये आपका बेस तैयार हो रहा है। अगर बेस तैयार हो गया एक बार, समझ में आ गई सारी चीजें, तो फिर जब भी करंट अफेयर्स को पढ़ोगे या इकोनॉमी से रिलेटेड कोई भी न्यूज न्यूज़पेपर के अंदर पढ़ोगे ना, तो फिर कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि पूछ क्या रहा है, किस बारे में बात कर रहे हैं। तो चलो एक एक टूल को कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी क्या होती है, उसके जो दो टूल्स हैं, repo rate and reverse repo rate, इन दोनों के बारे में बात करते हैं। तो पहला अपना है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। लिक्विडिटी का क्या मतलब होता है? लिक्विडिटी का बेसिकली मतलब यहां पर मनी का, कि मनी को एडजस्ट करने के लिए, मतलब मार्केट में मनी के फ्लो को कम करने के लिए, ज्यादा करने के लिए जिन टूल्स का यूज किया जाता है वो उसके बारे में हम यहां पर बात करेंगे। और लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी में मेजरली दो तरह के टूल्स आते हैं। एक आप, आपका आता है REPO RATE, दूसरा आता है आपका REVERSE REPO RATE. नाम ध्यान से सुनना, REPO RATE, दूसरा आपका है REVERSE REPO RATE. ये जो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी है इसे 2000 सन में इंट्रोड्यूस किया गया था नरसिम्हन कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर। नरसिम्हन कमेटी रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है बैंकिंग वालों के लिए। जब भी बैंकिंग की बात की जाएगी तो नरसिम्हन कमेटी का नाम आता ही है। अब इसके अंदर दो तरह के टूल्स का यूज किया जाता है। पहला मैंने बता दिया है, पहला होता है आपका REPO RATE, दूसरा होता है आपका REVERSE REPO RATE. अब REPO RATE क्या होता है पहले ये समझते हैं। देखो ध्यान से समझना, एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते जाएँगे, धीरे धीरे चीजें समझ में आती जाएगी। और जहाँ भी थोड़ा सा डाउट लगता है तो ये ट्राई करना कि वापस से एक बार लेक्चर देख लेना, क्योंकि डाउट में आगे मत बढ़ना। जहाँ भी डाउट हो रहा है ना, पहले डाउट क्लियर करो, उसके बाद आगे बढ़ के पढ़ाई करनी है अपने को। समझ के चलो, बेसिक मजबूत होना चाहिए। अब इसमें दो तरह के टूल्स होते हैं। पहला आपका होता है REPO RATE. अब REPO RATE क्या होता है, इतना सारी चीज लिखी है, इससे पहले एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं। चलिए REPO RATE को सबसे पहले एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखिए मेरा मानना है कि economics को जितने ज्यादा एग्जाम्पल्स के थ्रू समझा जाए उतना ईजी economics होता है। अदरवाइज ऐसे बच्चे जिनका नॉन economics बैकग्राउंड है या कोई नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड है ना, economics समझने में बड़ी मुश्किल आती है। चलिए बहुत ईजी है economics, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है कि समझ में नहीं आ रहा है, नहीं आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। धीरे धीरे चीजों को समझते जाओ, बस बेसिक्स है। बेसिक्स पे अगर अपनी कमांड बना ली तो फिर कोई भी सब्जेक्ट, मैं सिर्फ economics या पॉलिटी की बात नहीं कर रहा हूं, दुनिया को कोई भी सब्जेक्ट आपको टफ नहीं लगेगा अगर आपने बेसिक समझ लिए तो। बट हाँ, अगर बेसिक नहीं समझे ना, उसके बाद फिर सारी समस्या स्टार्ट हो जाती है। अब REPO RATE को एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक बात आप सभी जानते हो कि आरबीआई मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो हमारे देश का सेंट्रल बैंक है। जितने भी बैंक्स होते हैं वो आरबीआई के गाइडलाइन के तहत ही काम करते हैं। अब अगर हमारे देश में किसी भी कमर्शियल बैंक को, याद रखना किसकी बात कर रहा हूं मैं, कमर्शियल बैंक्स की। बताया मैंने कमर्शियल बैंक्स क्या होते हैं, जैसे हमारे फॉरेन बैंक्स हो गए हैं, प्राइवेट बैंक्स हो गए हैं, सरकारी बैंक्स हो गए जिन्हें पब्लिक बैंक्स कहा जाता है, सब कमर्शियल बैंक है जिनका मेन मोटिव क्या है, प्रॉफिट कमाना होता है, प्रॉफिट बेस पे काम करते हैं। अब मान लीजिए अगर किसी कमर्शियल बैंक्स को शॉर्ट टर्म लोन की जरूरत पड़ती है तो वो किसके पास जाएगा? वो हमारे पास तो आएगा नहीं। अब कोई आईसीआईसीआई बैंक है वो मेरे पास तो नहीं आएगा कि आप मुझे लोन दे दो। वो किसके पास जाता है? वो जाता है आरबीआई के पास। तो REPO RATE वो रेट होता है बेसिकली जिस रेट के ऊपर, ध्यान से सुनिएगा, जिस रेट के ऊपर हमारे देश के जो कमर्शियल बैंक से वो आरबीआई से लोन लेते हैं, या ये कह सकते हैं कि आरबीआई जिस रेट के ऊपर हमारे कमर्शियल बैंक्स को लोन देता है उसे कहा जाता है REPO RATE. ठीक है, इतनी सी बात है, पर बात इतनी सी नहीं है, इससे ज्यादा है। अब मान लीजिए कि मैं किसी बैंक में लोन लेने के लिए जाता हूं या आप किसी बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं, तो क्या ऐसी लोन दे देते हैं वो? नहीं, वो आपसे क्या मांगते हैं, भाई साहब गिरवी क्या रख रहे हो, कोलेट्रल में क्या रख रहे हो, गारंटी दो। तो इस कंडीशन के अंदर जब भी हमारे देश में कोई भी कमर्शियल बैंक आरबीआई के पास लोन मांगने के लिए जाता है, उसको भी आरबीआई के पास कुछ गिरवी रखना पड़ता है कोलेट्रल के फॉर्म में। वो जमीन जायदाद गिरवी नहीं रखते, वो क्या गिरवी रखते हैं, वो रखते हैं गिरवी गवर्नमेंट सिक्योरिटी। अब गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या होती है ये मैं आपको डिटेल में बता दूँगा, बिल्कुल चिंता मत करना, इसको भी बहुत अच्छे से समझेंगे आगे के लेक्चर्स में। अभी के लिए मान के चलो कि वो आरबीआई के पास क्या गिरवी रखते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज गिरवी रखते हैं।
अब गवर्नमेंट सिक्योरिटी जब वो गिरवी रखते हैं तो इस गवर्नमेंट सिक्योरिटी के बदले आरबीआई उनको लोन दे देता है। यहां तक क्लियर हो गया, समझ में आ गया होगा। सिंपल सी बात है कि आरबीआई लोन देता है जिस रेट के ऊपर कमर्शियल बैंक्स को, उस रेट को कहा जाता है REPO RATE. और अगर कमर्शियल बैंक को लोन लेना है तो उसको कुछ गिरवी रखना पड़ेगा। गिरवी क्या रखते हैं वो? गवर्नमेंट सिक्योरिटी रखते हैं। अब थोड़ा सा हम ट्विस्ट यहां पर समझते हैं, क्योंकि यहां पर एक वर्ड डिफाइन किया गया है, वो वर्ड है रीपर्चेस एग्रीमेंट। अब रीपर्चेस एग्रीमेंट क्या होता है? देखो, मान लेते हैं हमारा बैंक था, बैंक का क्या नाम है? आईसीआईसीआई बैंक है ना, काफी बड़ा बैंक है, बहुत बड़ा बैंक है। आईसीआईसीआई बैंक को लोन की जरूरत पड़ी, शॉर्ट टर्म लोन की जरूरत पड़ी। जब भी शॉर्ट टर्म बोल रहा हूं तो एक पॉइंट याद रखना, ओवरनाइट लोन में बोल रहा हूं तो एक पॉइंट याद रखना, ये 24 घंटे की बात हो रही है, एक दिन के लिए जो लोन लिया जाता है, शॉर्ट टर्म लोन की मैं बात कर रहा हूं, वेरी शॉर्ट टर्म लोन की बात की जा रही है यहां पर। अब आईसीआईसीआई बैंक को लोन की जरूरत थी, वो किसके पास जाएगा? आरबीआई के पास जाएगा। आरबीआई जिस रेट पर लोन दे रहा है वो रेट क्या है? REPO RATE. वो गिरवी क्या रख रहा है? वो गिरवी रख रहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटी। अब सोच कर देखिएगा, मान लीजिए ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, इस एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी की वैल्यू है एक हजार रुपए। तो अगर हमारा जो आईसीआईसीआई बैंक है वो आरबीआई के पास ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी कोलेटरल के फॉर्म में रखता है, गिरवी रखता है, तो क्या आरबीआई पूरे एक हजार रुपए दे देगा इसको? पूरे एक हजार रुपए देगा क्या? पूरे एक हजार रुपए नहीं देगा। आरबीआई अपना कुछ प्रॉफिट भी तो रखेगा, कुछ इंटरेस्ट भी तो रखेगा। तो आरबीआई इस एक हजार रुपए की सिक्योरिटी के बदले आईसीआईसीआई बैंक को कितने रुपए देगा? वो देगा नौ सौ पचास रुपए। मतलब पचास रुपए जो है आरबीआई ने अपना इंटरेस्ट रखा। और अगर मैं परसेंटेज की बात करूं तो कितना परसेंट हो गया है? लगभग पांच परसेंट ही हो गया एग्जैक्टली, कि पांच परसेंट आरबीआई ने अपना इंटरेस्ट रखा है। तो याद रखिएगा ये जो डिफरेंस आ रहा है ना बीच का कि हजार रुपए के बदले नौ सौ पचासी दिए, तो ये जो डिफरेंस है बेसिकली ये जो रेट आया पांच परसेंट का, यही क्या है आपका? यही आपका REPO RATE होता है। आ गया समझ में? बस इतनी सी चीज है, इसी को बोलते हैं REPO RATE. यहां पर एक एग्रीमेंट आ जाता है। एग्रीमेंट क्या होता है? वो एग्रीमेंट होता है आपका रीपर्चेस एग्रीमेंट। रीपर्चेस एग्रीमेंट का मतलब ये होता है कि जब आईसीआईसीआई बैंक आरबीआई से जो लोन का पैसा आईसीआईसीआई बैंक ने लिया है, जब उस लोन के पैसे को वापस कर देगा, ध्यान से सुनना, अब आईसीआईसीआई बैंक ने लोन किससे लिया? आरबीआई से लिया। आईसीआईसीआई बैंक की जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी वो किसके पास जमा है? आरबीआई के पास जमा है। तो जब आरबीआई को आईसीआईसीआई बैंक लोन का पैसा वापस कर देगा तो आरबीआई ये सिक्योरिटी वापस किसको दे देगा? वो वापस आईसीआईसीआई बैंक को दे देगा। और आईसीआईसीआई बैंक उस सिक्योरिटी को वापस क्या कर लेगा? परचेस कर लेगा। और ये जो एग्रीमेंट बनता है कि पैसा देने के बाद वो सिक्योरिटी वापस मैं आपसे खरीद लूंगा, इसी को मेजरली कहा जाता है रीपर्चेस एग्रीमेंट की वापस से मैं सिक्योरिटी आपसे परचेस कर लूंगा जो कोलेटरल के रूप में मैंने आपको दी है। पर एक पॉइंट समझो कि क्या यहां पर अगर नौ सौ पचास रुपए एक सिक्योरिटी के बदले आरबीआई दे रहा है, किसको दे रहा है? बैंक को दे रहा है, तो जब बैंक इस सिक्योरिटी को परचेस करेगा तो क्या नौ सौ पचास रुपए में करेगा क्या? नहीं करेगा। बैंक को कितना रुपए देना पड़ेगा? उस एक सिक्योरिटी के बदले हजार रुपए ही देना पड़ेंगे बैंक को। भले उस एक सिक्योरिटी के बदले नौ सौ पचास रुपए आरबीआई ने उसको दिए थे, पर उसको अगर वापस से सिक्योरिटी परचेस करनी है तो पूरे हजार रुपए देने पड़ेंगे। मतलब पांच परसेंट जो है वो आरबीआई को इससे फायदा होता है। तो ये जो चीज है सिंपल सी बात है, क्लियर हो गया होगा। इसी को कहा जाता है REPO RATE. जिस रेट के ऊपर, ध्यान से सुनना, जिस रेट के ऊपर commercial banks, other financial institutions की बात नहीं कर रहा हूं मैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अलावा जो हमारे कमर्शियल बैंक्स है, जिसमें आपका रीजनल रूरल बैंक भी आता है, ग्रामीण बैंक भी आता है, ये प्रश्न पूछा गया था यूपीएससी के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के अंदर कि REPO RATE के ऊपर जो लोन है क्या वो रूरल बैंक्स ले सकते हैं, क्या ग्रामीण बैंक्स ले सकते हैं? हाँ भाई साहब ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। तो ग्रामीण बैंक भी इसके अंदर आते हैं और जिस रेट पर आरबीआई उनको लोन दे रहा है उसको क्या कहा जाता है यहां पर? REPO RATE कहा जाता है। सिंपल सी बात है। कोलेटरल में क्या रखते हैं? गवर्नमेंट सिक्योरिटी रखते हैं। वापस जब दे देता है तो एक एग्रीमेंट किया जाता है कि वापस से सिक्योरिटी को मैं परचेस कर लूंगा, इसे कहा जाता है रिपर्चेस एग्रीमेंट, रेपोस के नाम से जाना जाता है। थोड़ी सी थ्योरी समझ लेते हैं, अब समझ में आ जाएगा। द फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट, ये फिक्स है, ये चेंज नहीं हो रहा, ये फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट है। The fixed interest rate which the Reserve Bank provides overnight liquidity. Overnight मतलब कितने घंटे बता चुका हूं मैं, चौबीस घंटे की बात की जा रही है, ट्वेंटी फोर आवर्स याद रखना, ओवरनाइट की बात की जा रही है। ओवरनाइट बेस पे जो लोन देता है रिजर्व बैंक, जिस रेट पे लोन दे रहा है कमर्शियल बैंक्स को, उसी को क्या कहा जाता है? REPO RATE कहा जाता है। Government and other approved securities as collateral, securities, government securities को एज ए कोलेटरल के रूप में रखना पड़ता है। हाँ, REPO RATE अगर लोन लिए रहे हैं, REPO RATE के ऊपर लोन लिया जा रहा है, तो जो कमर्शियल बैंक्स हैं उन्हें कोलेटरल देना पड़ेगा। क्या देना पड़ता है? गवर्नमेंट सिक्योरिटी को एज ए कोलेटरल उनको देना पड़ता है। इसके अलावा rate on commercial banks borrow money from RBI, ये वो रेट होता है जिसपे कमर्शियल बैंक्स, अगेन सिर्फ कमर्शियल बैंक से अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस नहीं आते हैं, सिर्फ ये वो रेट होता है जिसपे कमर्शियल बैंक, सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल बैंक्स किससे मनी बोरो करते हैं? आरबीआई से बोरो करते हैं। देखिए आरबीआई है, आरबीआई से जो मनी बोरो कर रहे हैं वो कौन कर रहे हैं? अदर बैंक्स करते हैं। और एक एग्रीमेंट साइन होता है, कौन सा? रीपर्चेज एग्रीमेंट, कि पैसा देने के बाद आपकी जो सिक्योरिटीज आपने जो कोलेटरल के फॉर्म में रखी है उसको मैं वापस से आपसे परचेस कर लूंगा, और जो बिटवीन का डिफरेंस रहता है उसी को हम क्या बोलते हैं? REPO RATE ही कहते हैं। क्लियर है? आई होप समझ में आ गया होगा। तो ये एक टूल होता है मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल करने का। अब सवाल ये आता है कि सर ये तो समझ में आ गया कि REPO RATE क्या है, अब आप ये भी बता दो कि मनी के फ्लो को कंट्रोल कैसे करते हैं REPO RATE से, कंट्रोल मनी का फ्लो कैसे कंट्रोल हो रहा है REPO RATE से। अब देखो एक बात समझ के चलो, मान लो अगर आरबीआई ने REPO RATE बढ़ा दिया, इंक्रीज कर दिया। पहले मान लेते हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पहले जो REPO RATE पांच परसेंट था उसको इंक्रीज करके कर दिया टेन परसेंट। अब ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जब Reserve Bank of India repo rate increase कर देगा, मतलब अब इंटरेस्ट ज्यादा लगेगा, तो क्या कमर्शियल बैंक्स लोन लेंगे? नहीं लेंगे। वो लोन लेने के लिए डिस्करेज होते हैं। अब जब कमर्शियल बैंक्स लोन लेना कम कर देंगे तो मार्केट में जो मनी का फ्लो है वो क्या हो जाएगा, धीरे धीरे कम हो जाएगा। कम होगा ना, क्योंकि कमर्शियल बैंक्स नॉर्मली लोन क्यों लेते हैं? कमर्शियल बैंक्स लोन इसलिए लेते हैं ताकि फिर आगे जाके वो लोन डिस्ट्रीब्यूट कर सके। किसको? हम लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर सके। बट जब REPO RATE ज्यादा हो गया, जब REPO RATE ही बहुत ज्यादा है तो कमर्शियल बैंक खुद ही लोन लेने के लिए डिस्करेज हो जाते हैं। और अगर उन्होंने लोन ले भी लिया तो मार्केट में फिर वो ज्यादा परसेंटेज के ऊपर लोन को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि जब REPO RATE को बढ़ा दिया जाता है तो मार्केट से मनी का फ्लो क्या करना होता है, उनको कम करना होता है। इसी के अगेंस्ट अगर REPO RATE को कम कर दिया कि पहले टेन परसेंट का REPO RATE था, मार्केट में मनी का फ्लो बहुत कम था, पैसे थे नहीं मार्केट में, तो इस REPO RATE को क्या कर दिया, पांच परसेंट कर दिया। अब जो कमर्शियल बैंक्स हैं वो लोन लेने के लिए इंकरेज होते हैं क्योंकि रेट कम हो गया है, वो ज्यादा लोन लेंगे, मार्केट में भी ज्यादा लोन डिस्ट्रीब्यूट होगा तो मार्केट में मनी का फ्लो बढ़ेगा। तो एक कंडीशन होती है, याद रखिएगा। तो ये था आपका REPO RATE. मार्केट में इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्या इफेक्ट पड़ता है, उसको आगे के लेक्चर्स में बहुत डिटेल में जानेंगे। ये सिर्फ मैंने एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताया, हालांकि डायरेक्टली ऐसे इंपैक्ट नहीं पड़ता है, कंडीशंस बहुत अलग होती है, पर आपके समझने के लिए कि आपको चीजें समझ में आ जाए उसके लिए ये बातें हम कर रहे हैं, ताकि एक माइंड में आपके आ जाए कि हाँ अगर REPO RATE कम हो रहा है तो ये कंडीशन बनती है, REPO RATE ज्यादा अगर करते हैं तो ये कंडीशन बनती है। अब ऐसी एक दूसरा टर्म होता है जिसे कहा जाता है REVERSE REPO RATE. नाम से क्लियर हो रहा है, REPO RATE क्लियर है आपको। REPO RATE क्या होता है? REPO RATE वो रेट, रेट होता है जिस पर हमारा जो आरबीआई है, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, वो कमर्शियल बैंक्स को लोन देता है। अब REVERSE REPO RATE में उसका उल्टा कर दो। REVERSE REPO RATE में होता यह है, इसको भी एग्जांपल के थ्रू ही हम समझते हैं कि जब हमारे जो कमर्शियल बैंक्स है, मान लो हमारा आईसीआईसीआई बैंक है, कमर्शियल बैंक जिस रेट के ऊपर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को लोन देते हैं, अब आप सोच रहे हैं क्या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को भी लोन की जरूरत पड़ती है? हाँ पड़ती है। जिस रेट के ऊपर commercial bank Reserve Bank of India को लोन देते हैं उस रेट को कहा जाता है REVERSE REPO RATE. सेम चीज है, इसमें भी कोलेटरल लगेगा का? हाँ लगेगा, बिल्कुल लगेगा। जब आरबीआई कमर्शियल बैंक्स को लोन दे रहा था तो उसने उनसे कोलेटरल मांगा था? हाँ मांगा था। वैसे जब कमर्शियल बैंक्स आरबीआई को लोन देते हैं तो वो भी उसको उससे क्या मांगते हैं? कोलेटरल मांगते हैं। तो इसमें भी कोलेटरल लगता है। और जिस रेट के ऊपर, ध्यान से सुनिएगा, लिखा है यहां पर, this is a fixed interest rate which the Reserve Bank absorbs liquidity from the banks on an overnight basis. ये भी ओवरनाइट बेसिस के ऊपर आरबीआई जब कमर्शियल बैंक से लोन लेता है, उधार लेता है, उस रेट को कहा जाता है REVERSE REPO RATE. सेम चीज है, वही जो डिफरेंस होता है उसी को REVERSE REPO RATE कहा जाएगा कि सिक्योरिटी के बीच में और जितने में रीपर्चेस कर रहे हैं, परचेस कर रहे हैं, जो बीच का डिफरेंस है उसी को कहा जाता है REVERSE REPO RATE. याद रखिएगा आरआरआर इसे कहा जाता है, मूवी याद मत कर लेना, आरआरआर है ना। इसके अंदर भी government and other approved securities रखनी होती है आरबीआई को, बिल्कुल रखनी होती है।
और interest rate RBI pays, Reserve Bank of India pay कर रहा है, किसको? कमर्शियल बैंक्स को करता है। ये किस कंडीशन में किया जाता है पता है? जब कमर्शियल बैंक के पास बहुत सारा पैसा है, बहुत ज्यादा पैसा हो गया, बहुत सारी मनी आ गई है, मनी बहुत ज्यादा हो गई है, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जब कमर्शियल बैंक के पास अगर बहुत ज्यादा पैसा है तो वो मार्केट में लोन ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट करेगा, जिससे मार्केट में ज्यादा मनी होने का खतरा है, मार्केट में मनी का फ्लो बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। तो ऐसी कंडीशन में क्या किया जाता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने पास उस पैसे को ले लेता है और उस पैसे के बदले क्या दे देता है, कमर्शियल बैंक्स को कुछ इंटरेस्ट दे देता है। ऐसा क्यों करता है? ताकि मार्केट में मनी का फ्लो एकदम बढ़ ना जाए, बरकरार रहा, बरकरार रहे, एक सेम लेवल के ऊपर रहे। तो ये याद रखिएगा, reverse repo rate लेने का जो मेन मकसद होता है आरबीआई का लोन लेने का, वो यही होता है। कोई ऐसा नहीं कि आरबीआई को बहुत जरूरत पड़ गई है लोन की, ऐसा कुछ है, वो अलग सिनेरियो होता है। यहां पर जो मेन मकसद होता है वो ये होता है कि मार्केट से मनी के फ्लो को कंट्रोल किया जा सके। समझ रहे हैं ना आप? बहुत आसान सी चीजें, बहुत डिफिकल्ट तो है नहीं, बस धीरे धीरे चीजों को समझते जाइए, सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आता है आपका कैश रिजर्व रेशो CRR। ध्यान से सुनिएगा, इसको भी इस तरीके से समझिए कि कैश रिजर्व रेशो, कैश मतलब क्या है, समझ में आ गया कि पैसे की बात कर रहे हैं। रिजर्व, रिजर्व मतलब क्या है, कहीं ना कहीं रखना है उसको रिजर्व। रिजर्व वो चीज होती है जिसको खर्चा नहीं किया जा सकता है। याद रखना छोटी छोटी बातें, रिजर्व वो चीज होती है जिसको खर्चा नहीं किया जा सकता है, इसी को कहा जाता है रिजर्व। अब रिजर्व होता क्या है इसको समझते हैं। CRR क्या होता है, कैश रिजर्व रेशो। एग्जाम्पल के तौर पे हम समझते हैं। मान लीजिए कस्टमर है, इस कस्टमर का नाम है मिस्टर वाई। मिस्टर वाई क्या करते हैं, हंड्रेड करोड़ रुपीस, बहुत ज्यादा अमाउंट होता है, हंड्रेड करोड़ रुपीस जो है वो बैंक में डिपॉजिट कर देते हैं। बैंक हमारा अगेन है एचडीएफसी मान लेते हैं, इस बार बैंक को चेंज करते हैं नहीं तो बुरा लग जाएगा। एचडीएफसी बैंक में मिस्टर वाई जो है वो हंड्रेड करोड़ रुपीस डिपॉजिट करते हैं। अब बैंक्स पैसा कैसे कमाते हैं? बैंक्स पैसा इसी तरीके से कमाते हैं कि जो भी पैसा उनके पास जमा होता है, हम लोग जमा करते हैं, वो उस पैसे को लोन के तौर पर डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं मार्केट में। तो इसका मतलब यह है कि अगर हंड्रेड करोड़ रुपीस इस बैंक के पास जमा है, मिस्टर वाई ने हंड्रेड करोड़ रुपीस बैंक में जमा करवाए एचडीएफसी बैंक में, तो एचडीएफसी बैंक ये सौ करोड़ रुपए लोन के फॉर्म में मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, यही है ना? पर ऐसा नहीं होता है। एक सेफ्टी वॉल्व बना के रखा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कि जितना भी पैसा, ध्यान से सुनिएगा, जितना भी पैसा बैंक के पास जमा होता है उसका कुछ परसेंट, उसका कुछ परसेंट उस बैंक को आरबीआई के पास जमा करना होता है कैश फॉर्म में। ध्यान से सुनना, किस फॉर्म में? कैश फॉर्म में। जैसे मान लीजिए कि CRR का रेट, कैश रिजर्व रेशियो का रेट अगर चार परसेंट चल रहा है, फोर परसेंट चल रहा है, लिखा है यहां पर, तो सौ करोड़ में से सौ करोड़ रुपए अगर एचडीएफसी बैंक के पास आए हैं तो सौ करोड़ रुपीस में से चार करोड़ रुपए उनको आरबीआई के पास जमा करने पड़ते हैं।
या तो आरबीआई में जाके जमा करो या अपने पास एक वॉलेट रखो, एक ऐसा सेफ्टी वॉलेट रखो जिसमें वो पैसा आपका जमा रहे। उस पैसे को बैंक खर्च नहीं कर सकता है, लोन डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकता है। ये एज अ सेफ्टी वॉल के तौर पे काम करते हैं। सेफ्टी वॉल मतलब मान लो बैंक डूब गया, हालांकि नहीं डूब सकते, पर मान लो बैंक में कोई गड़बड़ हो गई, बैंक डूब गया, तो जो कस्टमर था जिसका 100 करोड़ रुपए था वो पूरा का पूरा नहीं डूबेगा, वो 4 करोड़ रुपए सेफ है। किसके पास? आरबीआई के पास सेफ है। ये जो CRR होता है, कैश रिजर्व रेशो, ये किसके फॉर्म में काम करता है? ये एक सेफ्टी वॉल के फॉर्म में काम करता है। अगेन फिर से डेफिनेशन देख लीजिए, मैंने एग्जांपल के तौर पे समझा दिया। डेफिनेशन है the average daily balance, daily, ऐसा नहीं कि महीने में मेंटेन करना पड़ेगा, डेली बैलेंस जो बैंक को मेंटेन करना होता है किसके पास? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। किसके पास? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास, इन कैश फॉर्म। याद रखिएगा किस फॉर्म में? ओनली कैश फॉर्म में मेंटेन करना होता है, उसी को कहा जाता है कैश रिजर्व रेशो। याद रखिएगा डेली बेसिस के ऊपर। डेली बेसिस में यहां पर एक पॉइंट लिखा है कि जो उनका एनडीटीएल होता है, एनडीटीएल मतलब net demand and time liability. Net demand मतलब, डिमांड का मतलब वो पैसा जो आप कभी भी डिमांड करके निकाल सकते हैं आपके बैंक से। आपके बैंक के सेविंग अकाउंट में जो पैसा है वो डिमांड के अंदर आता है कि मुझे अभी हजार रुपए की जरूरत है तो मैं डिमांड करके निकाल लूंगा। टाइम लायबिलिटी के अंदर क्या आता है? टाइम लायबिलिटी मतलब एफडीज आ जाती है। एफडीज समझते हैं, फिक्स डिपॉजिट, कितने का फिक्स डिपॉजिट है वो कभी भी आप नहीं निकाल सकते, उसमें टाइम बाउंड है, वो टाइम लायबिलिटी आ जाती है। तो जो टोटल बैंक के पास एक दिन का net demand and time liabilities है, मतलब टोटल पैसा सेविंग अकाउंट के पास जो है, जो एफडी के अंदर आया है जिसमें टाइम लायबिलिटीज है वो भी, उसका कुछ सर्टेन परसेंट उस बैंक को किसके पास जमा करना होता है? आरबीआई के पास जमा करना होता है। किस फॉर्म में? कैश फॉर्म में, याद रखिएगा। अब आरबीआई के पास अगर उस पैसे को कैश फॉर्म में जमा किया जा रहा है तो क्या आरबीआई, जैसे यहां पर हम 100 करोड़ में से बैंक 4 करोड़ रुपए आरबीआई के पास जमा कर रहा था, तो क्या आरबीआई इस पे इंटरेस्ट देता है कि भैया पैसा जमा किया है इंटरेस्ट मिलना चाहिए ना, हम अगर पैसा जमा करते हैं बैंक में तो बैंक हमको इंटरेस्ट देता है, बिल्कुल देता है। तो क्या आरबीआई के पास जब ये पैसा जमा होता है कैश फॉर्म में, वो भी कैश में हो रहा है, तो क्या आरबीआई इस पे इंटरेस्ट देता है? नहीं देता है। आरबीआई इस पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं देता है, नोट कर लीजिएगा। No interest in CRR, cash reserve ratio के ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं देता है आरबीआई। इसलिए बैंक है ना इससे थोड़े परेशान रहते हैं। ये जब बढ़ जाता है ना तो बैंक क्या है, गुस्सा हो जाते हैं, कह रहे बढ़ा क्यों दिया, क्योंकि एक तो हम अब जो पैसा है वो ज्यादा देना पड़ेगा आरबीआई के पास, ज्यादा सिक्योरिटी जमा करनी पड़ेगी और उसको खर्चा भी नहीं कर सकते। तो जब भी CRR बढ़ता है तो बैंक इससे थोड़े से खफा हो जाते हैं। पॉइंट याद रखिएगा, छोटी सी बात है। अब ये चीज भी याद रखिए, या तो बैंक अपने वॉलेट में इसको रख सकते हैं कि अलग से एक वॉलेट बना के रखा उसमें इस पैसे को रखिए, या आरबीआई के पास इसे भेजो इस पैसे को। पर आरबीआई के पास डेली बेसिस पे भेजना है बहुत मुश्किल होता है, तो बैंक्स के पास खुद का एक वॉलेट होता है, उसी के अंदर इस पैसे को रखा जाता है। एक पॉइंट याद रखिएगा, इसे कैश फॉर्म में मेंटेन करना होता है, नॉन कैश फॉर्म में मेंटेन आप नहीं कर सकते हैं, और इसी को कहा जाता है कैश रिजर्व रेशो। अभी कितना भी हो सकता है, ये 4% भी हो सकता है, 5% भी हो सकता है, 6% भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है, ठीक है, कि मार्केट से मनी को एक्सट्रैक्ट करना है या मनी को इन्फ्लक्स करना है, मनी को ज्यादा बढ़ाना है या मनी को मार्केट से निकालना है, इस पे डिपेंड करता है। कैसे करता है वो अभी बता रहा हूं मैं आगे, चिंता मत कीजिए, काफी आसान सी चीज है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम बात करते हैं CRR को लेकर, एग्जाम्पल के तौर पर एक एग्जाम्पल लेते हैं। <clears throat> मान लीजिए कि अभी CRR का जो रेट है वो कितना चल रहा है, वो चल रहा है पांच परसेंट। मतलब कस्टमर वाई है वो सौ रुपये जमा करता है बैंक में, है ना। ये बैंक हमारा कौन सा है, एचडीएफसी बैंक है। ध्यान से देखिएगा, एचडीएफसी बैंक में वो सौ रुपये जमा करता है, तो एचडीएफसी बैंक को इस सौ रुपये में से पांच रुपये जो है वो आरबीआई के पास जमा करने पड़ेंगे, जमा करने पड़ेंगे ना, पांच रुपये आरबीआई के पास जमा करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि पांच परसेंट का CRR चल रहा है। अब एचडीएफसी बैंक कितना पैसा मार्केट में लोन के तौर पर बांट सकता है, इन्वेस्ट कर सकता है? नाइन्टी फाइव रुपीज, इतना ही कर सकता है। हाँ, नाइन्टी फाइव रुपीज लोन के तौर पर बांट सकता है मार्केट में, बिल्कुल बांट सकता है। अब मान लो कि मार्केट के अंदर मनी का फ्लो बहुत बढ़ गया है, बहुत ज्यादा लोग जो है वो आ, मार्केट के अंदर मनी का फ्लो बढ़ गया है, मार्केट में मनी बहुत ज्यादा हो रही है। ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, जो बैंक्स हमारा आरबीआई है वो इस Monetary Policy टूल का यूज करता है और वो ये बोलेगा कि नहीं नहीं, अब जो CRR का रेट है वो पांच परसेंट नहीं है, अब वो बीस परसेंट हो गया। हालांकि इतना ज्यादा बढ़ेगा नहीं, बट मान लेते हैं वो कितना हो गया, बीस परसेंट। अब बीस परसेंट के केस में क्या होगा, बीस परसेंट के केस में चीजें जो है वो चेंज हो जाएगी। क्यों चेंज होगी? कि मार्केट में जब एक व्यक्ति ने, अब किसी बैंक में एचडीएफसी बैंक के अंदर हमने माना था, जब उसने सौ रुपए जमा करे तो अब एचडीएफसी बैंक को उस सौ रुपए में से बीस रुपए आरबीआई के पास जमा करने पड़ेंगे। अब जितने रुपए का वो, जितने रुपए को वो लोन के फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है वो कितने हो गए, सिर्फ अस्सी रुपए हो गए हैं। अब जब अस्सी रुपए हो गए हैं तो जो लोन का इंटरेस्ट है वो ज्यादा लेगा, क्योंकि उसके पास लोन डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए पैसा कम है, उसको प्रॉफिट भी ज्यादा कमाना है, तो वो लोन का इंटरेस्ट रेट भी क्या है, बहुत बढ़ा देगा। जब इंटरेस्ट रेट ज्यादा बढ़ा देगा एचडीएफसी बैंक तो ज्यादा लोग लोन लेंगे क्या? ज्यादा लोग लोन नहीं लेंगे, वो लोन लेने के लिए डिस्करेज होंगे। मतलब मार्केट में धीरे धीरे मनी का फ्लो कम हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? हाँ, ये वही चीजें, सिर्फ हमको जोड़ना है चीजों को, एग्जाम्पल्स के थ्रू जोड़ते जाइए तो चीजें समझ में आ जाएगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टूल होता है। तो याद रखो, बैंक में आप जितना पैसा जमा करते हो ना, सारा का सारा बैंक मार्केट में इन्वेस्ट नहीं कर सकता है। और जो पैसा जिसे कैश फॉर्म के अंदर रखना होता है उसे कहा जाता है कैश रिजर्व रेशियो। सिर्फ कैश फॉर्म में रख सकते हैं, इस पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है। ठीक है, अब इसी की तरह CRR की तरह एक और टूल होता है जिसे कहा जाता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। ध्यान से सुनना, इसमें भी कोई डिफरेंस नहीं है, ये भी CRR जैसे ही, बस कुछ चीजें इसमें चेंज हो जाती है। स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो, इसमें क्या होता है, ये भी कुछ सर्टेन परसेंट होता है जो बैंक को मेंटेन करना पड़ता है, बट ये बैंक को आरबीआई के पास मेंटेन नहीं करना पड़ता है कि आरबीआई के पास भेजना पड़ रहा है, बैंक अपने पास ही इसको मेंटेन करता है, है ना। दो हज़ार सात में एक अमेंडमेंट हुआ था आरबीआई एक्ट में, उसके बाद इसे जोड़ा गया था। तो याद रखिएगा SLR में स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो में जो भी बैंक का दिन भर का एनडीटीएल है, एनडीटीएल समझ गए ना, Net demand and time deposit जितना भी बैंक का एनडीटीएल है डेली बेसिस का, उसका कुछ सर्टेन परसेंट बैंक को अपने पास मेंटेन करना पड़ता है। मतलब वो मार्केट में लोन के तौर पर उसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते। और ये जो मेंटेन किया जाता है अपने पास, ये किस फॉर्म में मेंटेन कर सकते हैं? जैसे CRR में तो कैश फॉर्म में मेंटेन करना था, इसमें नॉन कैश फॉर्म के अंदर भी मेंटेन किया जा सकता है। जैसे यहां पर लिखा है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर भी आप इसको मेंटेन कर सकते हैं, गोल्ड के अंदर भी आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। ये पॉइंट याद रखिएगा, इसे नॉन कैश फॉर्म में मेंटेन किया जा सकता है। जरूरी नहीं है कि आप कैश फॉर्म के अंदर ही मेंटेन कर रहे हैं, आप नॉन कैश फॉर्म के अंदर भी इसको मेंटेन कर सकते हैं। CRR में एक कंडीशन थी कि कैश फॉर्म में ही मेंटेन करना पड़ता था और आरबीआई के पास करना पड़ता था। यहां पर कंडीशन चेंज हो जाती है, यहां पर आप नॉन कैश फॉर्म के अंदर मेंटेन करते हैं और आरबीआई के पास मेंटेन नहीं करना है बैंक को, बैंक को अपने पास ही रखना पड़ता है इस चीज को, और इसे कहा जाता है स्टेट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। किस फॉर्म में रख सकते हैं? नॉन कैश फॉर्म में, मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के फॉर्म में भी रख सकते हैं और गोल्ड के फॉर्म में भी रख सकते हैं। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति हजार रुपए अगर डिपॉजिट करता है तो हजार रुपए में से मान लीजिए अगर यहां पर SLR का रेट चल रहा है ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट मतलब कितने रुपए, जो दो सौ रुपए हैं उस बैंक को अपने पास ही डिपॉजिट रखने पड़ेंगे। या तो वो कैश फॉर्म में भी रख सकती है, या गवर्नमेंट सिक्योरिटी के फॉर्म में भी रख सकती है, या गोल्ड के फॉर्म में भी रख सकती है। मतलब इन इस केस के अंदर बैंक के पास कितना पैसा बचेगा? बैंक के पास बचेगा सिर्फ आठ सौ रुपए, जो मार्केट के अंदर बैंक इन्वेस्ट कर सकता है। पर इसमें एक चीज बहुत अच्छी है, वो चीज ये होती है कि CRR में कोई इंटरेस्ट नहीं मिल रहा था। बैंक CRR को जब आरबीआई के पास देते थे तो उनको उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिल रहा था। पर जब हम बात करते हैं SLR की, SLR में बैंक्स को इंटरेस्ट मिलता है। हाँ, बैंक को इंटरेस्ट मिलता है, नोट कर लीजिएगा, बैंक अर्न्स इंटरेस्ट, बैंक को इंटरेस्ट मिलता है SLR के केस में। जीरो परसेंट से फोर्टी परसेंट तक SLR हो सकता है। हाँ जी, डिपेंड करता है कंडीशंस के ऊपर। बैंक को इंटरेस्ट मिलता है तो बैंक को फायदा है SLR में। बैंक को एक तो इसको अपने पास ही मेंटेन करना पड़ता है, कैश में भी मेंटेन कर सकती है, नॉन कैश मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और गोल्ड में भी मेंटेन कर सकती है। तो इसमें कोई समस्या नहीं होती, बैंक्स इसको अपने पास मेंटेन कर सकते हैं और इसमें बैंक को क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। तो अब आप जब अगली बार बैंक में जाए ना अपने हजार रुपए जमा करने, तो ये मत सोचना कि हजार के हजार रुपए बैंक जो है वो इन्वेस्ट कर रहा है मार्केट के अंदर। नहीं, नहीं, नहीं कर रहा है। कैसे, इसको भी एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं ना। जब हजार रुपए अगर मान लो ये व्यक्ति जमा कर रहा है, अगर CRR छह परसेंट है तो CRR का छह परसेंट भी बैंक के पास जमा हो जाएगा साठ रुपए, और अगर SLR बीस परसेंट है तो बीस परसेंट मतलब दो सौ रुपए भी जमा करना पड़ेगा। और जो बचा हुआ पैसा है जो लगभग सेवन फोर्टी रुपीज है, सात सौ चालीस रुपए, उसी को बैंक मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है लोन्स देने के लिए, कि इंडिविजुअल को लोन दे या कॉर्पोरेट्स को लोन दे। तो जब भी हमारा पैसा बैंक में जमा होता है उसका SLR भी अलग कटता है, CRR भी अलग कटता है और जो बचा हुआ अमाउंट है सिर्फ उस बचे हुए अमाउंट को बैंक्स लोन के रूप में देते हैं। समझ रहे हैं ना? दैट्स व्हाई बैंक क्या करते हैं, अब जब बचा हुआ अमाउंट बहुत कम रहेगा तो लोन का रेट भी वो कहीं ना कहीं बढ़ा देंगे, और जब बचा हुआ अमाउंट थोड़ा ज्यादा है तो लोन का रेट वो क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। बैंक्स किस तरीके से इसका यूज करता है आरबीआई Monetary Policy के अंदर, मार्केट के अंदर मनी को कम या ज्यादा करने में? सेम चीज है, वो CRR जैसा ही है कि रेट बढ़ा देगा, रेट कम कर देगा। आई होप क्लियर हो रहा हो। बट CRR में बैंक्स को थोड़ी समस्या होती है, क्यों? इंटरेस्ट नहीं मिल रहा ना, यहाँ समस्या नहीं है, इंटरेस्ट मिलता है बैंक्स को। तो ये याद रखिएगा, CRR SLR दो ऐसी चीजें हैं जो कई बार एग्जामिनेशंस के अंदर पूछी गई है। चलिए नेक्स्ट जो पॉइंट है अब हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आता है बैंक रेट। अब देखिए बैंक रेट क्या होता है, बैंक रेट भी लगभग सेम ही है। बैंक रेट भी वही रेट होता है जिस रेट के ऊपर बैंक्स आरबीआई से मनी को बोरो करते हैं और वो जो इंटरेस्ट रेट लगता है उसी को कहा जाता है बैंक रेट। अब आप बोलेंगे सर REPO RATE भी तो यही था, REPO RATE के अंदर भी जो आरबीआई है वो बैंक्स को लेंडिंग दे रहा था, लोन दे रहा था और जो इंटरेस्ट रेट चार्ज कर रहा था वही REPO RATE था। देखिए बैंक रेट और REPO RATE में एक बहुत बड़ा मेजर चेंज होता है। जब हम REPO RATE पढ़ रहे थे तो मैंने बताया था कि REPO RATE जो है वो ओवरनाइट बेसिस के ऊपर लोन दिया जाता है, मतलब 24 घंटे के लिए दिया जाता है। बट जब हम बैंक रेट की बात करते हैं तो बैंक रेट जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए लोन जब लेते हैं अदर बैंक्स आरबीआई से, और जिस रेट के ऊपर ले रहे हैं, लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूं, लॉन्ग टर्म भी ऐसा नहीं कि 15-20 साल लॉन्ग टर्म होते हैं, लॉन्ग टर्म के अंदर भी जो मैक्सिमम होता है वो 28 दिन का टाइम होता है, मैक्सिमम 28 डेज होता है लॉन्ग टर्म। तो जो मैक्सिमम 28 डेज या उससे कम भी अगर लोन लिया जा रहा है, जो एक दिन से ज्यादा है तो वो लॉन्ग टर्म के अंदर आएगा। और लॉन्ग टर्म के ऊपर तो जो लोन दिया जाता है, जिस रेट के ऊपर लोन दिया जाता है आरबीआई के द्वारा, उसे कहा जाता है bank rate, charge against loan offer to banks by RBI. याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें एक दूसरी चीज भी है, इसमें कोई भी वो रीपर्चेस एग्रीमेंट नहीं होता है। जैसे हमने REPO RATE के अंदर देखा था एक रीपर्चेस एग्रीमेंट था, मतलब यहां पर कुछ भी कोलेटरल नहीं रखना पड़ता है और इसमें कोई भी रीपर्चेस एग्रीमेंट नहीं होता है। और डायरेक्टली जो कंज्यूमर्स होते हैं ना, हम लोग होते हैं, डायरेक्टली इंपैक्ट डालता है कहीं ना कहीं। क्यों डालता है मैं बताऊंगा आपको एग्जैक्टली, याद रखिएगा। तो काफी इंपॉर्टेंट है बैंक रेट REPO RATE से डिफरेंस दोनों के बीच में क्या है। REPO RATE की अगर मैं बात करूं और बैंक रेट की बात करूं तो ये शॉर्ट टर्म के लिए है, ये लॉन्ग टर्म के लिए। वहां पर रीपर्चेस एग्रीमेंट था, यहां पर कोई रीपर्चेस एग्रीमेंट नहीं होता है। ये दो मेजर डिफरेंसेस है, ये डिफरेंसेस को याद रखिएगा, बिकॉज अगर क्वेश्चन पूछा गया तो हो सकता है ये ही डिफरेंसेस आपसे पूछे जाए। अब इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट टर्म आता है। अब बैंक रेट में एक चीज मैंने बताई थी कि डायरेक्टली कस्टमर के ऊपर यह प्रभाव डालता है, आप और हम इससे डायरेक्टली इंपैक्ट होते हैं। देखिए क्या होता है, मान लीजिए अलग-अलग कमर्शियल बैंक है, ये एचडीएफसी है, ये आईसीआईसीआई है, ये पंजाब नेशनल बैंक है, पीएनबी है, क्यों? पब्लिक सेक्टर बैंक भी तो कमर्शियल बैंक्स के अंदर आते हैं, ये एसबीआई है मान लेते हैं। अब इन्होंने क्या करा, बैंक रेट के ऊपर इनसे लोन लिया। बैंक रेट क्या चल रहा है अभी? दस परसेंट चल रहा है। बैंक रेट दस परसेंट के ऊपर आरबीआई से लोन लेते हैं। अब जब ये लोन लेंगे अमाउंट उस लोन का क्या करते हैं, लोन को ये मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं दूसरे कस्टमर्स को लोन के फॉर्म में। मतलब मान लो एचडीएफसी ने दस परसेंट के बैंक रेट के ऊपर लॉन्ग टर्म लोन लिया और मार्केट में वो ग्यारह परसेंट पे डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, मतलब एक परसेंट का मार्जिन उसने रखा है, एक परसेंट वो कमाएगा। वैसे आईसीआईसीआई बैंक ने टेन पॉइंट फाइव परसेंट पे उस लोन को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया कमर्शियल लोन के फॉर्म में, इंडिविजुअल लोन्स के फॉर्म में, मतलब वो पॉइंट फाइव परसेंट का मार्जिन कमा रहा है। पीएनबी ने इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट के इंटरेस्ट रेट के ऊपर मार्केट में लोन दिया, मतलब कहीं ना कहीं वो वन पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो ये बैंक्स क्या करते हैं फिर उसके बाद अलग-अलग इंटरेस्ट रेट के ऊपर मान लेते हैं कि मार्केट में लोन को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। पर अगर आप ये सोचिए कि अगर इस इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया जाए, टेन परसेंट की जगह अगर फिफ्टीन परसेंट हो जाए, तो मार्केट के अंदर भी जो लोन का रेट है फिर वो इलेवन परसेंट पे थोड़ी ना देंगे, फिर वो इसको भी बढ़ा देंगे। वो उसको यहां पर इलेवन परसेंट की जगह हो सकता है कि अगर फिफ्टीन परसेंट पे उनको मिल रहा है तो यहां पर इसको कम से कम सिक्सटीन परसेंट पे देंगे। अगर ये फिफ्टीन परसेंट हो रहा है तो ये इसको सिक्सटीन परसेंट पे देंगे। ये हो सकता है फिर इसको सेवनटीन परसेंट पे दे, ये हो सकता है इसको एटीन परसेंट पे दे, और हो सकता है कि इसको ट्वेंटी परसेंट पे दे। मतलब जो लोन का डिस्ट्रीब्यूशन है, जो इंटरेस्ट है, वो मार्केट में हम लोगों को भी ज्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब जब ज्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा तो मार्केट में क्या हम लोन लेने के लिए इंकरेज होंगे? नहीं होंगे, हम लोन नहीं लेंगे। मतलब मार्केट से मनी के फ्लो को धीरे-धीरे क्या किया जा रहा है, कम किया जा रहा है। और अगर मार्केट में मनी का फ्लो बढ़ाना है तो इसको और कम कर दो, इस दस परसेंट को कर दो पांच परसेंट। जब पांच परसेंट आप कर दोगे तो यहां पर ये लोग भी इसको फिर कम परसेंट के अंदर ही इस लोन को मार्केट को मार्केट के अंदर उस लोन को मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, उस पैसे को कम परसेंट इंटरेस्ट के ऊपर मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो लोग ज्यादा इंकरेज होंगे लोन लेने के लिए। तो डायरेक्टली इसका जो इंपैक्ट है ना वो हमारे ऊपर पड़ता है, ये पॉइंट याद रखिएगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बाद ये जो नेक्स्ट टर्म है ये मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। देखिए जितने भी आपने Monetary Policy टूल्स पढ़े हैं, मेरे हिसाब से टूल्स बड़ा इंटरेस्टिंग सा है और इसको लेकर क्वेश्चंस भी कई बार पूछे गए हैं। इसको समझने के लिए ये है क्या, देखिए बहुत डिफिकल्ट सी चीज आपको लग रही होगी कि अरे ये क्या है, अप टू वन परसेंट ऑफ एनडीटीएल क्या है, लास्ट ऑप्शन है, ये है क्या, इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। REPO RATE आपको समझ में आ गया। REPO RATE क्या होता है, जिस रेट के ऊपर, ध्यान से सुनिएगा, जिस रेट के ऊपर कमर्शियल बैंक्स आरबीआई से लोन लेते हैं। अब हम एक कंडीशन लेकर चलते हैं, इस कंडीशन को ध्यान से समझिएगा। ये कंडीशन अगर समझ में आ गई तो पूरा मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी भी समझ में आ जाएगा, ध्यान से सुनिएगा। अब आरबीआई जो है, आरबीआई क्या करता है, आरबीआई किसी ना किसी एक रेट के ऊपर कमर्शियल बैंक्स जो है उनको लोन देता है, ये हम जानते हैं, बैंक्स को लोन देता है ना। अब जैसे एक रेट होता है आरबीआई का REPO RATE, अगर बैंक को REPO RATE के ऊपर लोन चाहिए तो उसके लिए बैंक्स को क्या जमाना पड़, जमा करवाना पड़ती है? Government security as a collateral के फॉर्म में जमा करवाना पड़ती है। यही होता है ना, government security as a collateral के फॉर्म में जमा करवाना पड़ती है। उसके बाद REPO RATE के ऊपर बैंक्स लोन ले लेते हैं। एक और पॉइंट याद रखिएगा, बैंक्स को गवर्नमेंट सिक्योरिटी अपने पास भी जमा करनी पड़ती है। क्यों? SLR याद आ रहा है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। SLR के अंदर भी बैंक को कुछ परसेंट, कुछ परसेंट या तो कैश फॉर्म में या गोल्ड फॉर्म में या गवर्नमेंट सिक्योरिटी के फॉर्म में जमा करना पड़ता है। तो जो SLR के टाइम पर जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी का कोटा है, जो SLR का गवर्नमेंट सिक्योरिटी का कोटा है, इस कोटे को बैंक्स REPO RATE के टाइम यूज कर सकते हैं क्या? कि जब REPO RATE पे लोन ले रहे हैं तो जो government security as a collateral के फॉर्म में जमा करवानी वो SLR वाली करवा दो। ये बैंक नहीं कर सकता, ये तो एज इट इज ऐसी ही रहनी चाहिए। यहां तक समझ में आ गया होगा? हाँ समझ में आ गया। अब मान लो कोई कंडीशन ऐसी पड़ी कि बैंक के पास सिर्फ यही वाली गवर्नमेंट सिक्योरिटी बची है जो SLR के पास जमा है, SLR के अलावा बैंक के पास कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटी है ही नहीं, जितनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी है वो SLR के फॉर्म में बैंक ने जमा कर रखी है, और बैंक को सडनली बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत पड़ गई है। अब बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत पड़ी है तो बैंक किसके पास जाएगा? आरबीआई के पास जाएगा। आरबीआई से बोलेगा कि भैया REPO RATE के ऊपर मेरे को लोन दे दो। आरबीआई बोलेगा ठीक है लोन मैं देता हूं REPO RATE के ऊपर, मुझे कोई इशू नहीं है, लाओ गवर्नमेंट सिक्योरिटी। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी कौन सी चाहिए REPO RATE के अंदर? वो वाली नहीं जो तुमने SLR में मेंटेन करके रखी है, जो SLR कोटा के बाहर है, मतलब जो नॉन SLR गवर्नमेंट सिक्योरिटी है वो मुझे चाहिए। अब नॉन SLR सिक्योरिटी तो भाई साहब बैंक के पास है ही नहीं, अब बैंक क्या करे, बड़ी कंडीशन खराब है, क्या किया जा सकता है उस टाइम पर? क्या है, आरबीआई बोलेगा बैंकों की चिंता मत करो, एक नई फैसिलिटी है हमारे पास जिसे इंट्रोड्यूस किया गया था बाद में, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। इस फैसिलिटी में क्या है, आरबीआई बैंक को बोलेगा कि ठीक है तुम्हारा जो SLR, तुम्हारे जो SLR के कोटे के अंदर तुमने जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी जमा करवा के रखी है, मैं तुमको उस पर भी लोन दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं तुमको उस पर भी लोन दे दूंगा, पर उस लोन का जो इंटरेस्ट रेट है वो REPO RATE से ज्यादा लगेगा। अगर REPO RATE 4% या 5% है तो जो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के ऊपर मैं तुमसे रेट लूंगा वो 5.25% हो सकता है, मतलब 0.25% में ज्यादा लूंगा। जरूरी नहीं कि 0.25% ही ज्यादा रहता है, पहले था ये कि 0.25 repo rate plus 0.25% plus कर दिया जाता था, अब चीजें चेंज हो गई है कि मैं तुमसे इतना लूंगा। अब ऐसी कंडीशन में बैंक बोलेगा कि ठीक है मुझे लोन की जरूरत तो है ही सही, बहुत इमरजेंसी कंडीशन है, और बैंक को लोन ले दिया जाता है। तो ये जो फैसिलिटी होती है जिस फैसिलिटी के अंदर बैंक्स अपने SLR कोटा की गवर्नमेंट सिक्योरिटी के ऊपर भी लोन ले सकते हैं, उसी फैसिलिटी को कहा जाता है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। याद रखना REPO RATE से ज्यादा परसेंटेज इसमें देना पड़ेगा, नहीं तो बैंक्स REPO RATE पे ही लोन ले लेंगे ना, पर REPO RATE से इसका परसेंटेज हमेशा ज्यादा रहता है। और ये कंडीशन तब होती है जब बैंक के पास कोई ऑप्शन बचता नहीं, इसलिए यहां पर मैंने लिखा है, देखिएगा, it is the last option, bank के पास और कोई ऑप्शन बचा ही नहीं है। अब कितना लोन ले सकता है बैंक, कितना भी ले सकता है क्या? देखो REPO RATE की भी एक लिमिट होती है। REPO RATE के टाइम पर भी जब बैंक लोन लेने जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आरबीआई जी भर के उनको लोन दे देता है कि जितना लोन मांग रहे हैं सब दे देता है। एक लिमिट REPO RATE के लोन लेने की भी होती है। वैसी मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के ऊपर भी अगर आपको लोन चाहिए तो आप SLR के अंदर जो आपने सिक्योरिटी मेंटेन करके रखी है आप उस पर ले सकते हैं, पर इसकी एक लिमिट है। आपका जो भी एनडीटीएल है, एनडीटीएल पता है ना, net demand and time liabilities, जितना भी आपका एनडीटीएल है उसका 1% तक आप ले सकते हो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के थ्रू लोन के तौर पर। याद रखना कितना भी नहीं ले सकते हैं, ये लोन भी ओवरनाइट बेसिस के लिए ही दिया जाता है, याद रखिएगा ओवरनाइट बेसिस के लिए ही दिया जाता है, ऐसा नहीं कि लॉन्ग टर्म के लिए दिया जा रहा है, ये भी ओवरनाइट बेसिस के लिए दिया जाता है। और जितना भी आपका एनडीटीएल है उस एनडीटीएल का 1% तक आप लोन के फॉर्म में ले सकते हो आरबीआई से। इसका जो रेट होता है, इंटरेस्ट रेट, वो REPO RATE से हमेशा ज्यादा होता है। नाम याद रखिएगा मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, और जो रेट है उसको क्या बोलेंगे, marginal standing facility rate. Clear हो रहा होगा आई होप, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, याद रखना। कब होता है, बड़ी खतरनाक जब कंडीशन हो जाती है, अनएक्सपेक्टेड लिक्विडिटी शॉक्स आ जाते हैं कि अब ऑप्शन ही नहीं बचा है, क्या किया जाए। तो ऐसी कंडीशन में याद रखना REPO RATE में कौन सी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का यूज किया जाता है, जो SLR कोटा की नहीं है, पर मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के अंदर उस, उस गवर्नमेंट सिक्योरिटी का भी यूज कर सकते हैं जो SLR कोटा के अंदर अभी है। क्लियर है, ये सरकार एक फैसिलिटी देती है, सरकार तो नहीं आरबीआई फैसिलिटी देता है। इसके बाद एक और हमारा टर्म होता है, ये हमारा मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी देख लीजिए, यहां पर लिखा है window for bank to borrow overnight funds from RBI, banks can borrow funds using government security as collateral. Government security तो रखनी पड़ेगी, बट कौन सी रख सकते हैं, जो SLR कोटा की है वो वाली भी रख सकते हैं, है ना। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट टर्म है वो है ओपन मार्केट ऑपरेशंस। देखिए काफी आसान है, बेसिकली इस ओपन मार्केट ऑपरेशन के अंदर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल और परचेस किया जाता है मार्केट से लिक्विडिटी को एडजस्ट करने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पर हम बात करते हैं, मान लीजिए कि मार्केट के अंदर मनी का फ्लो बहुत ज्यादा हो गया है, बहुत ज्यादा मार्केट के अंदर पैसा है, मनी के फ्लो को कम करना है, तो उस समय पर आरबीआई क्या करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पे, याद रखिएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को क्या करता है, इशू करता है और एक ऑक्शन लगाता है। उस गवर-, उस ऑक्शन के अंदर या उस टाइम के अंदर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल किया जाता है। अब जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं वो कंपनीज क्या करेगी, पैसा लगाकर इन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेस कर लेगी।
अब जब पैसा जो है वो कंपनीज ने कहां इन्वेस्ट कर दिया है, वो कर दिया गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेस करने में। दैट मींस मार्केट से पैसे को क्या किया गया है, निकाल लिया गया है। वैसे दूसरे तरीके से जब मार्केट में पैसे की बहुत ज्यादा कमी हो जाती है, मार्केट में मनी का फ्लो बिल्कुल कम हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में इन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को क्या किया जाता है, परचेस किया जाता है। आरबीआई बोलता है कि जिसके पास भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है हम उसको परचेस कर रहे हैं। अब जब लोग अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को या कंपनीज अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेच देगी आरबीआई को, तो कंपनीज के पास क्या आ जाएगा, पैसा आ जाएगा और मार्केट में पैसा आ जाता है। तो ये कंडीशन होती है, इसे कहा जाता है ओपन मार्केट ऑपरेशंस। अब इसके अलावा भी याद रखिएगा, ये तो Monetary Policy टूल्स थे कुछ, इनके अलावा भी कुछ अदर लैंडिंग रेट्स होते हैं। लैंडिंग रेट्स मतलब जिन रेट्स के ऊपर बैंक्स जो है वो कमर्शियल बैंक्स जो है वो कर्जा देते हैं या लोन देते हैं। इसके अलावा भी कुछ और रेट्स होते हैं, जैसे एक आपका आता है बेस रेट। बेस रेट क्या है, 2010 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। ये वो मिनिमम रेट होता है, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल सिंपल सी चीजें सुनिएगा। ये एक मिनिमम रेट होता है जिसके नीचे बैंक्स लोन नहीं दे सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई बैंक पांच परसेंट पे लोन दे रहा है और कोई बैंक पंद्रह परसेंट पे दे रहा है और एक बैंक ऐसा जो दो परसेंट पे लोन दे रहा है। तो एक बेस रेट, एक ऐसा रेट रखा गया था, अब नहीं होता है, अब तो चीजें चेंज हो गई है, बट ये एक ऐसा रेट है जिससे नीचे बैंक लोन नहीं दे सकते हैं, याद रखिएगा। इसके साथ एक समस्या थी कि इसे फिक्स कर दिया गया था कि कोई भी बैंक, सारे के सारे बैंक पांच परसेंट पे ही लोन दे रहे हैं, अगर इसको दस परसेंट फिक्स कर दिया तो सारे के सारे बैंक दस परसेंट इंटरेस्ट रेट पे ही लोन दे रहे हैं। तो इससे बहुत गड़बड़ होने लग गई थी। क्यों गड़बड़ हो रही थी? क्योंकि जब भी REPO RATE में चेंज होता था तो REPO RATE में चेंज का असर जो है वो बेस रेट पे नहीं होता था, मतलब कस्टमर्स को, हम, हमको और आपको कोई फर्क पड़ ही नहीं रहा था इससे। दैट्स वाई इस बेस रेट को चेंज किया गया। बेस रेट को चेंज करके 2016 में इसको रिप्लेस किया गया, किसके through? Marginal cost of lending rate के थ्रू, एमसीएलआर के थ्रू। और इसमें क्या किया जाता है कि जैसे जैसे REPO RATE में चेंज किया जाता है, REPO RATE में जैसे जैसे चेंज होता है वैसे वैसे बैंक्स के इंटरेस्ट रेट भी चेंज होते हैं, और सारे बैंक्स के इंटरेस्ट रेट फिर एक जैसे नहीं होते, डिपेंड करता है वो अलग अलग कंडीशंस के ऊपर, है ना। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट एक और पॉइंट इसमें छोटी सी बात है, प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग्स, याद रखिएगा। देखिए हमारे देश में कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जिन पे बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है, प्रायोरिटी है, तो हर बैंक को इन सेक्टर्स को लोन देना जरूरी है। ये नहीं कर सकता बैंक कि अगर बैंक सौ रुपए लोन दे रहा है तो सौ रुपए में से मान लीजिए लगभग बीस रुपए का लोन उनको इस सेक्टर को देना पड़ेगा। ये सेक्टर कौन कौन से होते हैं? स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स की हम बात करें, हमारा एग्रीकल्चर का सेक्टर है, यहाँ पर माइक्रो एंटरप्राइजेस का सेक्टर है, ऐसे कुछ सेक्टर्स होते हैं जिनको बैंक्स को लोन देना ही पड़ेगा। याद रखिएगा, नाम क्या है? प्रायोरिटी सेक्टर। ये प्रायोरिटी सेक्टर है, इन सेक्टर्स को लोन अगर नहीं दिया गया तो देश का विकास नहीं होगा। तो दैट्स वाई बैंक्स बाउंड होते हैं इन सेक्टर्स में लोन को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो ये याद रखिएगा, छोटी सी बात थी। तो आज हमने सारा समझ लिया है कि क्या हमारी, अ, मॉनेटरी पॉलिसीज होती है, आरबीआई किस तरीके से मॉनेटरी पॉलिसीज को गाइड करता है। आई होप आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आई होगी। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं। नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को हम पढ़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।